सर चलो स्टार्ट करते हैं। सर हम आज क्या करने वाले हैं? जोश जोश में मैं सोच रहा हूं ये अनाउंस कर ही दूं कि आज से हर सैटरडे रात को 10 से 11:30 तुम्हारा टाइम मेरा, हम करेंगे सर कोई भी एक चैप्टर रिविजन। और मोस्टली जो अभी वाले बैच है उनके लिए यही है कि हम अभी जो हम हफ्ते में पढ़ेंगे मोस्टली वही हम करेंगे रिवाइज। सर बहुत सॉलिड तैयारी हो जाएगी। मेरा टीचर अगर मेरे को करा देता ऐसी तैयारी तो शायद रैंक आ जाती। ओ ओके ठीक है, शायद अच्छी रैंक आ जाती। ठीक है सर, Chapter 1 हमारे क्लास में पूरा खत्म हो गया है। हम Chapter 1 पूरा रिवीजन करेंगे start to end. I will cover each and every point, okay? I'll not be like super fast. I'll not try to, you know, I'll not look at the time, but my intention is that you revise along with me. ठीक है, कैसे रिवाइज होगा सर? एक पे, एक पांव पे खड़े हो जाओ और मैं जो भी बोलूंगा सुनते जाओ। अगर नींद आने लगती है तो खड़े होके कैमरा ऑफ करके कमरे में घूमने लग जाओ, मेरी बातें सुनते रहो। 172 की पेनल्टी तक आपके दिमाग में जानी चाहिए सर आज, ठीक है। अब सर शुरू करते हैं, और बकवास नहीं, शुरू करते हैं। सर Chapter 1 क्या है? Chapter 1 हमारे सिलेबस का Chapter 1 है, appointment and qualification of director. ये शुरू होता है सेक्शन 149 से और खत्म होता है 172 पे। वेरी इंपॉर्टेंट चैप्टर सर, आपके एग्जाम में 8 से 10 नंबर इस चैप्टर से आएंगे ही, एमसीक्यू मिला करके ये लिख के ले लो। सर बेसिक्स हैं कुछ, हमने बेसिक्स पढ़े। क्या बेसिक्स हैं कि बोर्ड का डेफिनेशन क्या होता है, बोर्ड ऑफ डायरेक्टर क्या होता है। बोर्ड ऑफ डायरेक्टर वो कलेक्टिव बॉडी होती है जो पूरा का पूरा डायरेक्टर्स, डायरेक्टर्स को मिला करके बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स होता है। सर कंपनी में बोर्ड ऑफ डायरेक्टर की जरूरत क्या होती है? तीन रीजन होता है सर। एक तो कंपनी आर्टिफिशियल पर्सन है, उसका खुद का लीगल एग्जिस्टेंस है, लेकिन उसका खुद का दिमाग या शरीर नहीं है, वो खुद से साइन नहीं कर सकता, खुद का दिमाग नहीं लग, लगा सकता, इसलिए उसको कोई और चाहिए जो उसके बिहाफ में कंपनी चलाए। दूसरा, कंपनी में इतने सारे शेयर होल्डर्स हैं कि शेयर होल्डर्स मिलकर के कंपनी नहीं चला सकते, उनको कुछ ट्रेंड प्रोफेशनल्स चाहिए जो कंपनी चला पाए। और तीसरा सर, सेक्शन 149 जो है वो खुद बोल देता है कि भैया कंपनी को बोर्ड ऑफ डायरेक्टर चाहिए, तो इसलिए सर कंपनी को बोर्ड ऑफ डायरेक्टर चाहिए। अब सर जो डायरेक्टर होता है, आपको समझना पड़ेगा, डायरेक्टर शेयर होल्डर का नौकर नहीं होता है, डायरेक्टर कंपनी का एजेंट होता है, लेकिन डायरेक्टर जो है वो शेयर होल्डर्स की ऑर्डर कभी भी नहीं मानेगा। Directors are the supreme authority. कल को शेयर होल्डर आकर के ये नहीं बोल सकता भाई मेरे हिसाब से कंपनी चला। हाँ, लॉ में बड़ी क्लियरली डायरेक्टर्स का और शेयर होल्डर्स का पावर सेग्रीगेटेड है। जो शेयर होल्डर्स का पावर है वो शेयर होल्डर्स कर सकते हैं, जो डायरेक्टर्स का पावर है वो सिर्फ डायरेक्टर्स कर सकता है। सर ये सब बेसिक्स है, हमारे एग्जाम में कुछ नहीं आने वाला है इनमें से। एग्जाम में क्या आने वाला है सर? सेक्शन 149। सेक्शन 149 क्या है सर? सेक्शन 149 कहता है companies to have board of director. 13 subsection हैं सर। पहला सबसेक्शन कहता है the board of directors shall consist of individuals. It shall have a minimum of 3 directors in case of a public company, 2 directors in case of a private company, and 1 director in case of a one person company. However, the maximum number of directors shall be 15.
Provided that if you want to appoint more than 15 directors, you can do so by passing a special resolution. This provision of maximum 15 directors and of passing a special resolution is not applicable to government companies and Section 8 companies, provided that they have complied with the provision of Section 92, which is filing of annual return, and Section 137, which is filing of financial statement. ये दोनों अगर वो कंप्लाई करते तो उनको ये मैक्सिमम 15 डायरेक्टर्स और स्पेशल रेजोल्यूशन वाला प्रोविजन नहीं लगेगा। सर अगर मैक्सिमम का प्रोविजन नहीं लग रहा है तो स्पेशल रेजोल्यूशन वाला भी लगा कि क्या ही कर लोगे, राइट? तो इसलिए ये दोनों चीजें नहीं लगेंगे सर। सर अब आर्टिकल्स ऑफ आर्टिकल्स जो होते हैं, आप वाले आर्टिकल्स नहीं, कंपनी के जो आर्टिकल्स होते हैं, आर्टिकल्स जो हैं वो ये प्रेस्क्राइब कर सकते हैं कि भैया हमारे कंपनी में जो मैक्सिमम नंबर ऑफ डायरेक्टर्स रहेगा ना, उसकी लिमिट हम थोड़ी कम कर देते हैं। हम बोलेंगे भैया हमारी कंपनी में मैक्सिमम 12 ही डायरेक्टर रहेंगे। आर्टिकल्स ऐसा कर सकते हैं? बिल्कुल सर कर सकते हैं। उसके बाद हमने पढ़ा सर फर्स्ट प्रोवाइजो तो ये था कि एसआर पास करके आप 15 से ज्यादा डायरेक्टर रख सकते हो। सेकंड प्रोवाइजो क्या है सर? सेकंड प्रोवाइजो ये कहता है कि हम जिन भी कंपनीज को प्रिस्क्राइब करेंगे उन कंपनीज को अपने सीट, अपने बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स में एक वुमेन डायरेक्टर बैठाना पड़ेगा सर। तो सर जब भी प्रेस्क्रिप्शन की बात आती है तो हमको कहां जाना पड़ता है? रूल्स। यहाँ पे कौन सा रूल है sir? Rule 3 of companies appointment and qualification of directors rules 2014। Sir ये रूल्स कहता है कौन सी कंपनीज को विमेन डायरेक्टर का प्रोविजन लगेगा। सबसे पहले तो लिस्टेड कंपनी, भैया हर चीज लिस्टेड कंपनी को लगा दो। उसके अलावा वो भी अदर पब्लिक कंपनीज जिसमें sir paid up share capital 100 crore या उससे ज्यादा है या फिर टर्नओवर 300 करोड़ या उससे ज्यादा है। सर ये दोनों क्यूमुलेटिव कंडीशन नहीं है, ये ईदर और है। अगर दोनों में से कोई भी कंडीशन मीट हो जाती है तो आपको अपने बोर्ड में वुमेन डायरेक्टर बैठाना पड़ेगा। सर क्या ऐसा है सर वुमेन डायरेक्टर इंडिपेंडेंट होना चाहिए? नहीं, ऐसा कोई लॉ नहीं है, बस कोई भी एक वुमेन डायरेक्टर को लाके बैठा दो सर। लेकिन जो वुमेन डायरेक्टर को लाके तुम बैठाए हो, अगर उसकी ऑफिस हो जाती है वेकेट किसी कारण, जिस दिन आपने उसको अपॉइंट किया उसके कुछ समय बाद उसकी डेथ हो गई, तो उसको कहते हैं sir intermittent vacancy. Such intermittent vacancy has to be filled in the immediate next board meeting और 3 मंथ्स which ever is earlier. हाँ ठीक है, म्यूट मत, अनम्यूट मत करो, मेरे को याद है, whichever is later sir, later whichever is later में आपको भरना पड़ेगा वुमेन डायरेक्टर की पोजीशन में वैकेंसी। और अगर सर एक न्यूली इनकॉर्पोरेटेड कंपनी है तो उसको वुमेन डायरेक्टर का प्रोविजन फर्स्ट डे से एप्लीकेबल नहीं है, उसको 6 महीने के अंदर अंदर एप्लीकेबल होगा। सर सबसेक्शन 2 क्या है? ट्रांजिशन प्रोविजन है, जाने दो। सबसेक्शन 3 क्या है सर? रेसिडेंट डायरेक्टर, हमको एक डायरेक्टर चाहिए जो इंडिया का हो। रेसिडेंट डायरेक्टर मतलब क्या है sir? He stays in India for more than 182 days, more than or equal to 182 days during the financial year या calendar year sir, during the financial year. It is applicable to all companies. At least one director should stay in India for more than or equal to 182 days during the financial year. अगर आपकी कंपनी एक साल से कम हुई है इनकॉर्पोरेट होके तो सर 182 डेज को प्रोपोर्शनेट ले लेना। सर अभी कोविड के वजह से बहुत लोग बाहर जाके फंस गए थे, शायद ये कंडीशन मीट नहीं हो पाती, इसलिए इन्होंने रिलीफ दिया कि भैया एफ वाई 1920 और एफ वाई में ये वाला प्रोविजन आपको एप्लीकेबल नहीं है। ठीक है sir. Sir subsection 4 very important provision, आपको अभी ये समझ आ गया होगा कि ये जो प्रोविजन की लिमिट है ये आगे भी बहुत जगह यूज होती है, करेक्ट। तो सर ये प्रोविजन की लिमिट क्या है, इंडिपेंडेंट डायरेक्टर कौन कौन सी कंपनीज को एप्लीकेबल है? सर इसको इन्होंने तीन पार्ट में बांटा, दो नहीं सर तीन पार्ट में बांटा। सबसे पहला प्राइवेट कंपनी, प्राइवेट कंपनी तुम इंडिपेंडेंट डायरेक्टर के बारे में सोचना भी मत। उसके बाद सर इन्होंने बोला लिस्टेड कंपनी, जितने भी लिस्टेड कंपनी है आपको अपने बोर्ड ऑफ डायरेक्टर में कम से कम one third, at least one third of your board of director should be independent director. ये उन्होंने कब बोला सर? ये उन्होंने बोला अगर आप लिस्टेड हो तो। इसमें अगर कोई भी फ्रैक्शन आता है, मतलब मान लो आपके टोटल डायरेक्टर्स 10 है तो वन थर्ड कितना होता है सर? 3.33। तो जो 0.33 आया ना उसको राउंड अप कर दो 1। मैथमेटिकल राउंड ऑफ नहीं होगा सर, राउंड अप होगा 1। क्यों सर? क्योंकि लिखा है एटलीस्ट इतने डायरेक्टर्स। तो सर एटलीस्ट वन थर्ड आपके डायरेक्टर्स इंडिपेंडेंट होने चाहिए। अगर कोई भी फ्रैक्शन आता है तो उसको राउंड ऑफ एज 1 कर दो। और सर थर्ड कैटेगरी है अनलिस्टेड पब्लिक कंपनी। वो अनलिस्टेड पब्लिक कंपनी जिसको हम प्रिस्क्राइब करेंगे उनके बोर्ड में कम से कम 2 इंडिपेंडेंट डायरेक्टर होने चाहिए। सर कम से कम 2 इंडिपेंडेंट डायरेक्टर मतलब 2 होंगे तो चलेगा कि 3 रखने पड़ेंगे? सर 2 होंगे तो चलेगा। एटलीस्ट का मतलब होता है इतने तो होने ही चाहिए। सर कौन से अनलिस्टेड पब्लिक कंपनी? तो इन्होंने बोला भैया हम प्रिस्क्राइब करेंगे। तो rule 4 of companies appointment and qualification of director rules 2014 कहता है अगर आप वो अनलिस्टेड पब्लिक कंपनी हो जिसका पेड अप शेयर कैपिटल 10 करोड़ या उससे ज्यादा है, टर्नओवर 100 करोड़ या उससे ज्यादा है, आउटस्टैंडिंग लोन डिबेंचर्स या डिपॉजिट्स 50 करोड़ से ज्यादा है, तो सर आपको इंडिपेंडेंट डायरेक्टर बैठाना पड़ेगा। अभी तक सुन के आपको ऐसा लग रहा होगा सर सब याद है, ऐसा कुछ खास रिवीजन की जरूरत नहीं है, रुक जाओ, थम जाओ, हम 186, 168 पे भी पहुंचेंगे, 169 पे भी पहुंचेंगे, बस सुनते जाओ। ये सब तो आपके जहन में घुस गया है करके आपको नॉर्मल लग रहा है, सुनते जाओ। सर इंडिपेंडेंट डायरेक्टर तीन केस में लगेगा अनलिस्टेड पब्लिक कंपनी में, तीनों में से कोई भी कंडीशन अगर मीट हो जाती है तो आपको इंडिपेंडेंट डायरेक्टर बैठाना पड़ेगा। सर ये जो paid up share capital, turnover और आउटस्टैंडिंग लोन डिबेंचर डिपॉजिट्स की लिमिट होती है ना, ये आपको लेटेस्ट ऑडिटेड फाइनेंशियल स्टेटमेंट के हिसाब से देखना पड़ेगा जो भी आपके पास अवेलेबल है। सर पर ये अनलिस्टेड पब्लिक कंपनीज में भी तीन एक्सेप्शन इन्होंने दिया है। बोले अगर आप ज्वाइंट वेंचर कंपनी या होली ओन्ड सब्सिडरी या डॉर्मेंट कंपनी हो गए ना, तो आप भले ही आपकी पेड अप शेयर कैपिटल 10 करोड़ या उससे ज्यादा है, भले ही आपका टर्नओवर 100 करोड़ या उससे ज्यादा है, आपको ये प्रोविजन एप्लीकेबल नहीं होगा। ठीक है सर। सर इन्होंने एक प्रोविजन लिखा कि अगर सेक्शन 177 में जो ऑडिट कमेटी का प्रोविजन है, अगर वहां पे इंडिपेंडेंट डायरेक्टर जो है वो ज्यादा रिक्वायरमेंट आती है इंडिपेंडेंट डायरेक्टर की, तो उस लिमिट को इस सेक्शन की लिमिट कंसिडर कर ली जाएगी और जितने आपको इंडिपेंडेंट डायरेक्टर सेक्शन 177 के हिसाब से चाहिए वही आपको 149(6 के हिसाब से भी चाहिए, ऐसा माना जाएगा। समझे? मतलब अगर इंडिपेंडेंट, अगर ऑडिट कमेटी कौन सा सेक्शन है सर? सेक्शन 177, वहां पे क्या लिखते हैं, आपके पास कम से कम 3 डायरेक्टर होने चाहिए ऑडिट कमेटी में और मेजॉरिटी इंडिपेंडेंट होने चाहिए सर। तो उस वहां पे मेजॉरिटी इंडिपेंडेंट बिठाने के लिए अगर आपको ज्यादा डायरेक्टर्स लगते हैं तो यहाँ पे वो लिमिट एप्लीकेबल हो जाएगी और आपको उतने इंडिपेंडेंट डायरेक्टर बैठाने पड़ेंगे। सर अगर इंडिपेंडेंट डायरेक्टर के बोर्ड में भी, के ऑफिस में भी अगर वैकेंसी होती है तो वो इंटरमिटेंट वैकेंसी कहलाती है और उस इंटरमिटेंट वैकेंसी को इमीडिएटली नेक्स्ट बोर्ड मीटिंग और 3 मंथ्स which ever is earlier पे भरना पड़ता है।
क्या सर आप बार बार भूल जाते हो, विच एवर इज लेटर पे भरना पड़ता है, ठीक है। अब सर कौन से कंपनीज हैं जिनको इंडिपेंडेंट डायरेक्टर नहीं अपॉइंट करना पड़ेगा, या फिर क्वेश्चन ये है क्या एक बार इंडिपेंडेंट डायरेक्टर का प्रोविजन लग गया तो फॉरएवर लग जाएगा? नहीं सर, अगर आप तीन साल तक कॉन्सिक्यूटिवली वो जो paid up share capital turnover और आउटस्टैंडिंग लोन डिबेंचर डिपॉजिट्स की लिमिट है वो तीन साल तक लगातार मीट नहीं कर रहे हो ना, तो आपको फिर प्रोविजन एप्लीकेबल होना सीज हो जाएगा सर। इसमें हमारी बड़ी चर्चा हुई थी क्लास में। अब सर एक बहुत इंपॉर्टेंट अमेंडमेंट जो मैं आपको बताना चाहता हूँ लिस्टेड कंपनी के डेफिनेशन में, लिस्टेड कंपनी के डेफिनेशन में अमेंडमेंट ये है कि सेक्शन 252 जो लिस्टेड कंपनी की डेफिनेशन है, पहले इसमें ये लिखा हुआ था सर अगर आपकी कंपनी का कोई भी सिक्योरिटीज अगर स्टॉक एक्सचेंज में लिस्टेड है तो आप लिस्टेड कंपनी कहलाओगे। प्रॉब्लम ये होती थी सर कि प्राइवेट कंपनी जाकर के सिर्फ और सिर्फ अपना कभी-कभी डेट लिस्ट करा लेते थे सर, उनको लिस्टेड कंपनी बोला जाता था और उसके वजह से वुमेन डायरेक्टर, इंडिपेंडेंट डायरेक्टर सारे प्रोविजन लग जाते थे सर। तो लॉ ने बोला, बहुत समय लगा के बोला कि भैया लिस्टेड कंपनी की डेफिनेशन में हम दो तरह की कंपनीज को निकाल देते हैं, एक वो प्राइवेट कंपनी जिनकी डेट लिस्टेड है और वो पब्लिक कंपनी जिनकी नॉन कन्वर्टेबल डेट या फिर प्रेफरेंस शेयर्स लिस्टेड है, उन लोगों को हम लिस्टेड कंपनी की डेफिनेशन में नहीं लेंगे। तो सर अभी कहीं पे मैंने क्वेश्चन भी डाला था बीच में कि क्या प्राइवेट कंपनी लिस्टेड कंपनी हो सकती है? सर अभी प्राइवेट कंपनी लिस्टेड कंपनी नहीं हो सकती अगर वो अपना डेट लिस्ट करा रखी है तो। सर अब उसके बाद subsection 5 not very important, subsection 6 very very important. Who can become an independent director? Independent director कौन हो सकता है सर? I M P, मैं क्या हूं? इंपॉर्टेंट। रिलेटिव्स क्या है? डॉग्स, भगवान डॉग्स। और उसके बाद हम, मैं और मेरे रिलेटिव मिला करके F V N K. Sir I M P, I sir integrity, he should be, मतलब आप इमेजिन कर लो मिस्टर ए को हम इंडिपेंडेंट डायरेक्टर बनाना चाहते हैं, हम देख रहे हैं मिस्टर ए इंडिपेंडेंट है कि नहीं है। Mister A should be a person of integrity in the opinion of the board and he should have relevant experience and expertise. But sir अगर ये गवर्नमेंट कंपनी होगी ना, वहां पे बोर्ड का ओपिनियन नहीं चलेगा, वहां पे कंसर्न मिनिस्ट्री का ओपिनियन देखना पड़ेगा। उसके बाद sir second point M, M मतलब sir monetary relation, pecuniary relationship. That person who Mister A should not have any pecuniary relation with the company, associate, subsidiary, holding and the promoter और डायरेक्टर। कितने सर? कभी भी नहीं होना चाहिए क्या? नहीं भैया, during the current year and the immediately preceding two financial year, बस इतने में ही नहीं होना चाहिए, तो आपको हम पेक्यूनरी रिलेशनशिप नहीं आ, है करके नहीं मानेंगे। सर पेक्यूनरी रिलेशनशिप में क्या रेम्यूनरेशन वगैरह भी आ जाता है? नहीं सर, तीन चीजें आपकी पेक्यूनरी रिलेशन में नहीं आती। पहला, अगर आपको रेम्यूनरेशन मिल रहा है as per the provision of this act. दूसरा, अगर आप जो भी ट्रांजैक्शन कर रहे हो वो आर्म्स लेंथ प्राइस पे कर रहे हो, जैसे कि मैंने आपको टाटा पावर का एग्जांपल दिया था। अगर मैं टाटा पावर से बिजली खरीद रहा हूं तो क्या मैं टाटा पावर के मैं इंडिपेंडेंट डायरेक्टर होने से डिस्क्वालीफाइड हूं? नहीं sir, because I am dealing at an arm's length price. And also the third condition, अगर the transaction amount is less than 10% of mister A का टोटल इनकम, सर कंपनी का टोटल इनकम तो बहुत ज्यादा हो जाता है, मिस्टर ए के टोटल इनकम के 10% से भी कम या उतने भर का ट्रांजैक्शन है ना, तो भी सर इस पेक्यूनरी रिलेशनशिप नहीं काउंट किया जाएगा, आप इंडिपेंडेंट डायरेक्टर बन सकते हो, लेकिन अगर इनमें से इससे ज्यादा कुछ भी आपको दिया ना तो आप इंडिपेंडेंट डायरेक्टर नहीं रहोगे। Sir I M P P promoter, he should not be a promoter, किसका किसका सर? कंपनी का, एसोसिएट का, सब्सिडरी का या होल्ड, सब्सिडरी का या होल्डिंग का। And he should not be a promoter और डायरेक्टर। पहला तो वो प्रमोटर नहीं होना चाहिए, दूसरा he should not be related to the promoter और director of the company associate subsidiary holding. Sir अगर वो कंपनी का डायरेक्टर होगा तो चलेगा, लेकिन कंपनी का प्रमोटर नहीं होना चाहिए या फिर कंपनी के प्रमोटर या डायरेक्टर का रिलेटिव नहीं होना चाहिए। सर यहाँ पे डायरेक्टर इन्होंने छोड़ दिया, इन्होंने बोला अगर कंपनी का डायरेक्टर होगा तो चल जाएगा, ठीक है सर चल जाएगा, आईएमपी हो गया सर। अब उसके बाद रिलेटिव्स, मेरे कोई भी रिलेटिव्स डॉग्स नहीं होने चाहिए, है तो क्या करें, नहीं होने चाहिए इंडिपेंडेंट होने के लिए। D O G S, D O, sir भले ही हमको पता है डी ओ जी एस हमारे रटने का सीक्वेंस है, लेकिन हम लॉ के सीक्वेंस में जाएंगे, हमको पता है पहले सिक्यो-, पहले सिक्योरिटीज आती है, फिर गारंटी इंडेटनेस आता है, फिर गारंटी आता है, फिर अदर आता है, ठीक है। Security sir, none of my relative should hold any security in the company associate subsidiary holding in the current year or immediately preceding, uh, two financial year. पर सर अगर मेरा कोई रिलेटिव कंपनी में होल्ड कर रहा है सिक्योरिटी, कितने तक का सर, या तो फेस वैल्यू 50 लाख तक का या फिर 2% of paid up share capital तक का, तो सर वो चलेगा, तो फिर कोई प्रॉब्लम नहीं है, रिलेटिव 2% तक होल्ड कर सकता है। मैंने आपको समझाया था सर फेस वैल्यू 10 रुपए का कितना डिफरेंस होता है। अगर रिलायंस का शेयर आप देखोगे 10 रुपए की फेस, फेस वैल्यू 2000 रुपए का शेयर है, तो सर सिक्योरिटी नहीं होल्ड करना चाहिए। दूसरा, he should not be indebted to the company's associate subsidiary holding promoter director of the company for an amount exceeding for an amount exceeding 50 lakhs. Sir यहाँ पे प्रमोटर और डायरेक्टर भी आ गया, क्योंकि इंडेटेड, इंडेटेडनेस में तुम प्रमोटर से पैसे ले सकते हो, लेकिन तुम सिक्योरिटी कैसे होल्ड करोगे, प्रमोटर का कोई सिक्योरिटी थोड़ी ना होता है, तो इसीलिए indebted to the company associate subsidiary holding और प्रमोटर और director in the current year and immediately to, to preceding financial year. Third, he should not have given any guarantee or security for the indebted, indebtedness of any third person to the company, associate, subsidiary holding, promoter or director for an amount exceeding 50 lakh rupees in the current year and two preceding financial year. और fourth sir, O, others, किसी भी तरह का pecuniary relationship नहीं होना चाहिए company, associate, subsidiary holding. Sir यहाँ promoter director नहीं लिखा, लिख सकते थे लेकिन एमसीक्यू कैसे बनाते, नहीं लिखा। कंपनी एसोसिएट सब्सिडरी होल्डिंग 2% से ज्यादा का आपका ग्रॉस टर्नओवर या टोटल इनकम आपका नहीं होना चाहिए इन एग्रीगेट। अगर नहीं है तो माना जाएगा कोई पेक्यूनरी रिलेशनशिप नहीं है भैया। तो आपके रिलेटिव्स डॉग्स नहीं होने चाहिए, डेटेड, अ, अपने सीक्वेंस में जाते हैं, सिक्योरिटी, इंडेटेड, गारंटी और अदर पेक्यूनरी रिलेशनशिप। सर सबसे ज्यादा डिफिकल्टी आएगी आपको अदर पेक्यूनरी रिलेशनशिप का लिमिट याद करने में एग्जाम में। तो यूं याद कर लो कि उनको एक जेनेरिक सा प्रोविजन बनाना था अदर्स का, दस परसेंट नहीं डाल सकते थे क्योंकि बहुत ज्यादा हो जाएगा, तो उन्होंने दो परसेंट डाला। और सिर्फ टोटल इनकम नहीं डाल सकते थे सर, क्योंकि अगर कंपनी है तो उसका तो टर्नओवर होता है ना, तो इसलिए ग्रॉस टर्नओवर और टोटल इनकम दोनों डाल दिया sir. Other pecuniary relationship of an amount exceeding two percent of the gross total income और two percent of the G T I और ग्रॉस टर्नओवर और टोटल इनकम नहीं होना चाहिए सर। उसके बाद सर ना मैं ना मेरा relative should be F V N K, F should not be a partner, proprietor और employee in any of the two kind of firm. पहला सर लीगल फर्म, उस लीगल फर्म में, लीगल कंसल्टिंग फर्म में जहां पे जिसका ट्रांजैक्शन कैश के साथ है, कैश के साथ सर मतलब कैश में पैसा लेना देना करते हैं नहीं, जिनका ट्रांजैक्शन कंपनी, एसोसिएट, सब्सिडरी या होल्डिंग के साथ है for an amount, for an amount not exceeding ten percent of the gross turnover, या फिर अगर दस परसेंट से ज्यादा ग्रॉस टर्नओवर के से दस परसेंट से ज्यादा का अगर आपका ट्रांजैक्शन है तो आप फिर उसके प्रोप्राइटर, पार्टनर और एम्प्लॉय हैं तो आप डिस्क्वालिफाइड है to become an independent director. या फिर वो फर्म जो सर ऑडिटर की है, कंपनी सेक्रेटरी है क्या, या फिर कॉस्ट अकाउंटेंट की है, किसकी sir, company associate subsidiary holding की। एफ हो गया sir firm. V voting power, sir मैं या मेरा कोई भी रिलेटिव मिला करके दो परसेंट या उससे ज्यादा वोटिंग पावर कंपनी का अगर होल्ड नहीं करना चाहिए, अगर करता है तो वो मैं डिस्क्वालिफाइड हो गया सर। यहाँ पे सिर्फ कंपनी लिखा है, यहाँ एसोसिएट सब्सिडरी होल्डिंग नहीं लिखा है। उसके बाद sir F V N, N should not be a CEO और डायरेक्टर ऑफ सच एनपीओ, जिस एनपीओ को पच्चीस परसेंट से ज्यादा gross receipt company associate subsidiary holding या फिर प्रमोटर या डायरेक्टर से मिलता है। सर यहाँ पे प्रमोटर या डायरेक्टर भी कवर कर लिया इन्होंने, या फिर सर वो जो होल्ड, वो एनपीओ जो कंपनी में दो परसेंट से ज्यादा वोटिंग पावर होल्ड करता है sir. F V N K, K sir वो नहीं होना चाहिए क्या, की मैनेजरियल पर्सन और employee of the company associate subsidiary holding in the immediately in the current year and immediately two preceding year लिख सकते थे सर, लेकिन नहीं लिखा। इन्होंने बोला की मैनेजरियल पर्सन या एम्प्लॉय नहीं होना चाहिए कंपनी एसोसिएट सब्सिडरी होल्डिंग का in the last three financial year. पता नहीं करंट ईयर में हो सकता है, इसका मतलब थोड़ा वियर्ड है, इतना लिटरल इंटरप्रिटेशन मत निकालो, लेकिन सर ये लिखा हुआ है कि पिछले तीन फाइनेंशियल ईयर में वो की मैनेजरियल पर्सन या एम्प्लॉय नहीं होना चाहिए कंपनी एसोसिएट सब्सिडरी होल्डिंग का। सर अगर रिलेटिव, अगर रिलेटिव कंपनी का एम्प्लॉय होता है ना चलेगा। क्यों सर? मतलब मेरे को अगर रिलायंस में इंडिपेंडेंट डायरेक्टर बनने का है तो मैं अपने रिलेटिव को नहीं बोल सकता भाई तू रिलायंस की एम्प्लॉयमेंट छोड़ दे, फालतू का वो दस बारह लाख मेरे रुपए मेरे लिए थोड़ी छोड़ेगा। तो सर कुल मिला के बात ये हुई कि एफ वी एन के आप अगर इन कंडीशंस में ना मैं ना मेरा कोई रिलेटिव होना चाहिए तब जाके मैं इंडिपेंडेंट डायरेक्टर बन सकता हूं सर। उसके अलावा मेरे पास वो क्वालिफिकेशन होने चाहिए जो भी मेरे को जो भी ठीक लगे सर, जैसे मेरे पास एक्सपीरियंस होना चाहिए, नॉलेज होना चाहिए, ये सब ठीक है सर, कोई बड़ी बात नहीं है।
Sir subsection 7 very important, independent director को डिक्लेरेशन देना पड़ता है, डिक्लेरेशन 3 बार देना पड़ता है सर। सबसे पहली बार वो जब भी बोर्ड मीटिंग अटेंड कर रहे हैं, सेकंड हर साल का फ-, सबसे पहला बोर्ड मीटिंग, और तीसरा हर बार कोई भी ऐसा सर्कमस्टेंस में चेंज हुआ है तो उसको उसके इमीडिएटली नेक्स्ट बोर्ड मीटिंग में बताना पड़ेगा, क्या डिक्लेरेशन देना पड़ेगा sir, that I meet all the criteria of independence. Subsection 8 ये बोलता है कि आपको शेड्यूल 4 का कंप्लायंस करना पड़ेगा, 8 का आधा 4 शेड्यूल 4 का आपको कंप्लायंस करना पड़ेगा। सबसेक्शन 9 बोलता है कि आप तीन, आप सिर्फ सबसे पहला तो स्टॉक ऑप्शन नहीं ले सकते, independent directors are not entitled to stock options, however you can get 3 things. 1, remuneration as per the provision of this act which may be profit related commission. Second, fees of sitting, बैठने के पैसे सर जो 197 सबसेक्शन 5 में सिटिंग फीस मिलता है। तीसरा, बोर्ड मीटिंग अटेंड करने के जो आने जाने का पैसा होता है उसका आपको रीइंबर्समेंट मिल जाएगा, कोई लोड नहीं है। उसके अलावा सर आपको कोई भी स्टॉक ऑप्शन नहीं मिलेगा। सर यहाँ पे एक अमेंडमेंट आया है जो नवंबर 21 मई 22 सबके लिए एप्लीकेबल है कि अगर, अगर इनएडिक्वेट प्रॉफिट्स है कंपनी में, कंपनी के पास प्रॉफिट नहीं है, अगर इनएडिक्वेट प्रॉफिट है या नो प्रॉफिट है, तब भी इंडिपेंडेंट डायरेक्टर को पैसे मिल सकते हैं शेड्यूल 5 के कंप्लायंस के हिसाब से। पहले सर ऐसा लिखा हुआ नहीं था, पहले लिखा था, पहले सिर्फ मैनेजरियल पर्सन्स को मिलता था या मैनेजर्स को मिलता था, अभी इन्होंने सारे डायरेक्टर्स इंडिपेंडेंट डायरेक्टर्स इंक्लूड करके उनको भी रेम्यूनरेशन देने लग गया as per schedule 5। Sir subsection 10 और 11 हम मिला के पढ़ते हैं, जो टर्म्स की बात करते हैं सर, कितने साल के लिए इंडिपेंडेंट डायरेक्टर अपॉइंट हो सकता है और कितने टर्म के लिए sir? 2 terms and each term will be of 5 consecutive years. Sir क्या ऐसा हो सकता है कि इंडिपेंडेंट डायरेक्टर का टोटल टेन्योर 10 साल से कम है? बिल्कुल हो सकता है सर। अगर आपने एक टर्म के लिए अपॉइंट, एक साल के लिए उसको अपॉइंट किया, that will be counted as 1 term, फिर उसके बाद एक और साल के लिए अपॉइंट किया तो सेकंड टर्म हो गया सर, 2 साल में भी उसका टेन्योर खत्म हो सकता है। तो सर 2 साल, एक टर्म 5 साल तक का होगा और 2 टर्म तक का टोटल हो सकता है। Sir is he eligible for reappointment? Obviously, because 2 term हो रहा है उसका. But you will have to understand that when you are reappointing an independent director, you will have to pass a special resolution, and not only that, you will also have to disclose in the board report कि भैया ऐसी क्या जरूरत पड़ गई कि हम इंडिपेंडेंट डायरेक्टर को रीअपॉइंट कर, कर रहे हैं। इंडिपेंडेंट डायरेक्टर को रीअपॉइंट करना is a big deal, because शायद ऐसा हो सकता है कि वो इंडिपेंडेंट रहा ही ना 5 साल आपके साथ काम करने के लिए, करने के बाद, इसीलिए सर उन्होंने बोला कि स्पेशल रेजोल्यूशन पास कर देना, तभी इंडिपेंडेंट डायरेक्टर हम अपॉइंट करने देंगे। और सर जब उसका 2 टर्म खत्म हो जाता है, 3 साल का कूलिंग पीरियड शुरू होता है, कूलिंग पीरियड में he shall not be associated with the company directly और इनडायरेक्टली। ओके, उसके बाद सर इंडिपेंडेंट डायरेक्टर और नॉन एग्जीक्यूटिव डायरेक्टर जो होते हैं वो कौन सी चीजों के लिए लायबल होते हैं? वो चीजें जो तीनों कंडीशन में से कोई भी कंडीशन सेटिस्फाई करती है, occurred with his knowledge, second attributable to the board process, and third occurred with his content, consent और he failed to act diligently. अगर तीनों में से कोई भी कंडीशन सेटिस्फाई होता है सर तो वो लायबल हो जाता है, वरना लायबल नहीं है। मतलब मान लो अगर एक कंपनी को टीडीएस का पेमेंट करना था टाइम पे, उन्होंने साल साल तक पेमेंट नहीं किया, तो सर उसके लिए इंडिपेंडेंट डायरेक्टर लायबल नहीं है, क्योंकि भैया वो तो रोज रोज का काम है ना। Independent director is not involved in the day to day affairs of the company. And sir last subsection, the provision of section 152 subsection 6 and 7 is not applicable to Independent director. Section 150 sir, major amendment applicable for both November 21 and May 22। सुनो सर, 150 क्या बोल रहा है? Manner of selection of independent director and maintenance of data bank. Central government एक बॉडी इंस्टीट्यूशन या एसोसिएशन को खोजेगी जिसका एक्सपीरियंस है in creation and maintenance of data bank, and the central government will notify कि भैया तुम डेटा बैंक मेंटेन कर लो इंडिपेंडेंट डायरेक्टर का। उसमें सर हर वो डायरेक्टर का नाम आएगा जो एक तो एलिजिबल है और दूसरा विलिंग है to be appointed as independent director. पर सर ये जो इंस्टीट्यूशन होगी ना, ये सिर्फ डेटा बैंक मेंटेन करेगी, वो इंडिपेंडेंट है कि नहीं है वो ड्यू डिलिजेंस करना कंपनी पे रिस्पॉन्सिबिलिटी दी गई है सर, कि जब कंपनी भैया तुम जो लिस्ट ऑफ डायरेक्टर में से एक डायरेक्टर को छाट रहे हो ना, तो तुम अपना खुद का होमवर्क कर लेना कि भैया ये इंडिपेंडेंट है कि नहीं है, हम तुमको सिर्फ डेटा देंगे। सर सेंट्रल गवर्नमेंट ने नोटिफाई किया है Indian Institute of Corporate Affairs Manesar, IICA Manesar, आईका मानेसर को नोटिफाई किया है कि भैया तू इंडिपेंडेंट डायरेक्टर का सारा डेटा बैंक मेंटेन कर लेना। उसमें सर क्या होगा, उसमें सर देखो सबसे पहले तो ये सर कि जो इंडिपेंडेंट डायरेक्टर का डेटा बैंक है वो ऑनलाइन मेंटेन होगा और वो वेबसाइट पे प्लेस होगा। उसमें इंडिपेंडेंट डायरेक्टर के सारे बेसिक डिटेल्स होंगे सर, या तो उसके पास डिन नंबर होगा तो उसका डिन नंबर होगा, उसके सारे बेसिक डिटेल्स, नाम, अता पता, उसके अगेंस्ट कोई क्रिमिनल प्रोसीडिंग्स हैं क्या सेक्शन 164 के हिसाब से, वो कितने एलएलपीज में डेजिग्नेटेड पार्टनर है और कितने कंपनीज में डायरेक्टर है, ये सारे प्रोविजंस होंगे सर आपके पास। क्यों सर? क्योंकि कंपनीज को लगता है अगर आप किसी डायरेक्टर को अपॉइंट कर रहे हो तो कितने और कंपनी में डायरेक्टर है वो, क्या हमारी कंपनी में एलिजिबल है डायरेक्टर बनने के लिए, ये सब डेटा आपको रखता है, तो डेटा बैंक में वो मेंटेन होंगे डेटा। और सर वेरी इंपॉर्टेंट थिंग, जो डेटा बैंक में डेटा मेंटेन होगा ना वो सिर्फ उन्हीं कंपनीज को दी जाएँगी जिनको इंडिपेंडेंट डायरेक्टर का प्रोविजन एप्लीकेबल है। मतलब सर अगर एक अनलिस्टेड पब्लिक कंपनी है जिसका पेड अप शेयर कैपिटल भी 10 करोड़ से कम है, टर्नओवर भी 100 करोड़ से कम है और आउटस्टैंडिंग लोन डिबेंचर डिपॉजिट 50 करोड़ है, सर उसको इंडिपेंडेंट डायरेक्टर का प्रोविजन एप्लीकेबल नहीं है, उसको ये डेटा दिया ही नहीं जाएगा। और सर वो जो डेटा है ना उसको देने के लिए कुछ रीजनेबल फी लगेगा जो वो डिसाइड कर लेंगे, not a big deal. Sir big deal is हम, मतलब मैं अगर शुभम, मेरे को इंडिपेंडेंट डेटा, इंडिपेंडेंट डायरेक्टर के डेटा बैंक में अपना नाम रजिस्टर करवाना है तो क्या प्रोसेस है सर? तो लॉ कहता है कि भैया companies appointment and qualification rule कहता है कि जितने भी एग्जिस्टिंग डायरेक्टर हैं, मतलब ये सर रूल 2019 में आया है, ठीक है, उसके पहले ये रूल नहीं था, उसके पहले ये डेटा बैंक भी नहीं था। तो सर अगर जितने भी उस दिन पे डायरेक्टर्स हैं एग्जिस्टिंग कंपनी में इंडिपेंडेंट डायरेक्टर, और जितने भी लोग हैं जो डायरेक्टर बनना चाहते हैं, वो दोनों मिलकर के वो लोग सारे को जाकर के एप्लीकेशन देना पड़ेगा आईका को कि भैया मेरा नाम रजिस्टर कर ले। जब आप एप्लीकेशन दोगे ना सर, क्या ये जरूरी है आपके पास डिन नंबर हो? Is it mandatory to have a DIN number? Sir, it is mandatory to have a DIN number to become a director. It is not mandatory to, mandatory to have a DIN number to just to get your name registered with the data bank.
तो सर डिन नंबर की जरूरत नहीं है, डिन के बिना भी आप फाइल कर सकते हो। जब आप एप्लीकेशन दोगे ना सर तो आपको पूछा जाएगा कितने साल के लिए चाहिए भैया रजिस्ट्रेशन, एक साल, पांच साल या लाइफ टाइम। तो मैं बोलूंगा सर जो मेरे को चाहिए वो मैं सिलेक्ट कर लूंगा। सर अगर लाइफ टाइम सिलेक्ट कर लिया तो, तो कोई प्रॉब्लम ही नहीं, लेकिन अगर एक साल या पांच साल सिलेक्ट किया ना तो जिस दिन वो एक साल खत्म होगा जी या जिस दिन वो पांच साल खत्म होगा, मेरे को उसके तीस दिन के अंदर अंदर जाके अपना एप्लीकेशन अपना एप्लीकेशन रिन्यू करवाना पड़ेगा, नहीं तो मेरा नाम सर डेटा बैंक में से हटा दिया जाएगा। हटा दिया जाएगा तो क्या होगा सर, बस मेरा नाम डायरेक्टर्स को, कंपनीज को दिखेंगे नहीं, तो वो मेरे को हायर नहीं करेंगे। सर अब सर कम, अगर मैं एक डायरेक्टर हूं कंपनी में तो मैंने अपना नाम जाके आइका मानेसर में दिया कि नहीं दिया किसको पता चलेगा? तो लॉ कहता है भैया वो जो one nine forty nine subsection seven में तुम एक डिक्लेरेशन दे रहे हो ना कि मैं इंडिपेंडेंट हूं, उसके साथ एक और डिक्लेरेशन दो कि भैया मैंने जाकर के अपना नाम रजिस्टर करा लिया है और मेरा नाम अभी वहां पे वैलिड है, अगर मेरे को रिन्यूअल कराना तो मैंने रिन्यूअल भी करवा लिया। तो सर ये डिक्लेरेशन भी आप साल में तीन बार दोगे, ठीक है सर। इतना ही नहीं, जब ऐसा नहीं कि कोई भी एरा गहरा नत्थु कहरा गया और वहां पे अपना नाम रजिस्टर करवा लिया, उसको एक ऑनलाइन सेल्फ असेसमेंट टेस्ट देना पड़ेगा सर। ये नवंबर ट्वेंटी के ट्वेंटी वन के सिलेबस में भी इन्होंने डाल दिया है, आपको ऑनलाइन एक टेस्ट देना पड़ेगा। टेस्ट कब दोगे सर? जिस दिन आपका एप्लीकेशन हो जाएगा उसके दो साल के अंदर अंदर टेस्ट दे लेना और क्वालिफाई हो जाना, ठीक है सर। सबसे पहले ये बता दो अटेम्प्ट लगते हैं क्या? हाँ सर अटेम्प्ट लगते हैं। तो कितने अटेम्प्ट सर? सर जितने चाहो उतने अटेम्प्ट दे दो। यहाँ पे भी सीए वाला हाल है, कोई एंड नहीं है, लेकिन यहाँ पे दो साल की लिमिट है सर। सीए में तो क्या जिंदगी बर्बाद हो जाने तक वो अटेम्प्ट देने देते हैं, यहाँ पे दो साल में रोक देते हैं कि भैया दो साल के अंदर अंदर ना तुमको अपना अटेम्प्ट अपना अटेम्प्ट क्लियर करना है, अगर नहीं किए तो क्या होगा सर, आपका नाम हटा दिया जाएगा, आपको फिर से फ्रेश एप्लीकेशन करना पड़ेगा, ठीक है सर। अब सर क्या मुकेश अंबानी जो डायरेक्टर है वो भी जाके एग्जाम देगा? तो लॉ ने बोला नहीं भैया हम समझ गए, वो लोग वो लोग को हम टेस्ट नहीं देने बोलेंगे जिनके पास तीन साल से ज्यादा एक्सपीरियंस है। किस तरह का एक्सपीरियंस है सर? या तो वो डायरेक्टर है या की मैनेजरियल पर्सन है बड़े बड़े कंपनी में। बड़े बड़े कंपनी मतलब क्या सर? या तो आप लिस्टेड पब्लिक कंपनी हो गए, या फिर आप अनलिस्टेड पब्लिक कंपनी हो जिसका पेड अप शेयर कैपिटल दस करोड़ या उससे ज्यादा है, या फिर आप बॉडी कॉर्पोरेट हो जो रिकॉग्नाइज स्टॉक एक्सचेंज पे लिस्टेड है, या फिर सर आप इंडिया के नहीं, आप कहीं बाहर इनकॉर्पोरेटेड बॉडी कॉर्पोरेट हो और आपकी पेड अप शेयर कैपिटल जो है वो दो मिलियन डॉलर से ज्यादा है। सर ये डॉलर वॉलर में कहाँ आ गए हम सर? बस इन्होंने कोशिश की है ये बताने की कि भैया बहुत बड़े बड़े कंपनी में अगर तुम, जैसे कि स्टैट्यूटरी कॉर्पोरेशन जैसे कि एलआईसी हो गया, ऐसे बड़े बड़े कंपनी में अगर तीन साल से ज्यादा का तुमको डायरेक्टर या की मैनेजरियल पर्सन का एक्सपीरियंस है ना, तो तुमको हम एग्जाम देने नहीं बोलेंगे। मजाक चल रहा है क्या यार कि हम एक डेटा बैंक खोल लेंगे और बोलेंगे आके पास करो, कोई जरूरत नहीं है सर। या फिर अगर आप किसी मिनिस्ट्री में, ministry of corporate affairs, ministry of finance, ministry of commerce and industry में सर डायरेक्टर या उसके ऊपर के लेवल के पे स्केल पे हो ना, तो भैया प्लीज बड़े लोग हो आप लोग, आप प्लीज आके एग्जाम मत देना। या फिर सर अगर आप सेबी में, आरबीआई में, इंश्योरेंस रेगुलेटरी डेवलपमेंट एक्ट में, पीएफआरडीए में, कहीं पे भी चीफ जनरल मैनेजर या उसके ऊपर के पे स्केल में हो तो आकर के मत देना सर। कुल मिला के बात यह है कि अगर आप डायरेक्टर या की मैनेजरियल पर्सन हो बड़े-बड़े कंपनी में, या फिर आप मिनिस्ट्री में डायरेक्टर या ऊपर के लेवल पे हो, या फिर आप एसबीआई, सेबी में, आरबीआई में चीफ जनरल मैनेजर या उसके ऊपर की पोजीशन पे हो, तो आपको कोई जरूरत नहीं है। और, और, और ये पोजीशन आपके पास अभी अभी नहीं आई है सर, तीन साल से ज्यादा का एक्सपीरियंस है आपके पास, तो सर आप, आपको एग्जाम देने की जरूरत नहीं है, आप यूँ ही क्वालिफाइड हो। सर एक सवाल है मेरा, सर मैं डेढ़ साल से रिलायंस में डायरेक्टर हूं और डेढ़ साल में मैं, डेढ़ साल से मैं टाटा मोटर्स में डायरेक्टर हूं, डेढ़ ही साल हुए हैं सर, पर डेढ़ साल मेरे को रिलायंस में भी है, डेढ़ साल मेरे को टाटा मोटर्स में भी है, तो टोटल तीन साल हो गए ना सर। नहीं भैया, कंपनीज वाइज हर एक कंपनी का नहीं जोड़ेंगे, एक साथ देखेंगे आपको कितने साल का डायरेक्टरशिप का एक्सपीरियंस है। ऐसा नहीं कि दस कंपनी में एक साल के लिए तो दस साल का हो गया, ऐसा नहीं होता। नहीं समझा तो ठीक है, नहीं तो जाने दो। सुनो sir, section 151 very important, very important provision, छोटे छोटे director, small share holder director. Sir क्या होते हैं स्मॉल शेयर होल्डर डायरेक्टर? ये ये प्रोविजन सिर्फ लिस्टेड कंपनी को एप्लीकेबल है, वो भी अगर लिस्टेड कंपनी चाहे तो। If a listed company wants, a listed company may have one director who is nominated by the small share holders. Sir small share holders क्या होते हैं सर? स्मॉल शेयर होल्डर्स मतलब वो शेयर होल्डर्स जिनके पास nominal value of shares held is not more than twenty thousand. Sir बीस हजार का नॉमिनल वैल्यू होगा तो चलेगा। सर अभी आप स्मॉल शेयर होल्डर डायरेक्टर एक बोर्ड में कब बैठाते हो? या तो कंपनी खुद से बैठा सकती है, कंपनी को अच्छा इंप्रेशन बनाना है स्मॉल शेयर होल्डर के सामने, तो वो सुओ मोटू, गाली नहीं दे रहा हूं सर, सुओ मोटू मतलब अपने आप से सुओ मोटू भी अपॉइंट कर सकती है, कोई ऐसा ऑफेंड नहीं होना कि यार मेरे को मोटू बोला, सुओ मोटू भी अपॉइंट कर सकते हैं, या फिर सर स्मॉल शेयर होल्डर जाकर के एप्लीकेशन भी दे सकते हैं कि भैया हमको एक डायरेक्टर बैठाने का है बोर्ड ऑफ डायरेक्टर में। सर स्मॉल शेयर होल्डर जाके एप्लीकेशन देंगे मतलब क्या, स्मॉल शेयर होल्डर कम से कम या तो थाउजेंड स्मॉल शेयर होल्डर या फिर one tenth of the small share holder, whichever is, whichever is. मैंने बोला था फ्लैट नंबर जब आता है तो आंख बंद करके लोअर लिख देना। अभी आप समझो जब आपको फटाफट रिविजन करना है तो आप लॉजिक्स नहीं लगा सकते। तो वन थाउजेंड स्मॉल शेयर होल्डर्स और one tenth of the total small share holder whichever is lower, उतने लोगों को एप्लीकेशन देना पड़ेगा। सर कितने दिन पहले, जो मीटिंग होने वाली है उसके कम से कम चौदह दिन पहले आपको एप्लीकेशन देना पड़ेगा। उस एप्लीकेशन में क्या होगा सर, सबसे पहले फ्रंट पेज में आप सब लोगों का नाम, पता, number of shares held and folio number. Folio number क्या होता है सर, वो आपके बेसिकली शेयर होल्डिंग को ट्रेस कर सकते हैं, ताकि उनको भी तो कंफर्म करना पड़ेगा ना कि जो बंदा साइन कर रहा है वो स्मॉल शेयर होल्डर है कि नहीं है। तो आपको name, address, number of shares held and folio number देना पड़ेगा और सर नीचे आप सभी लोगों को साइन करना पड़ेगा। सर ठीक है साइन कर देंगे, दस बारह स्मॉल शेयर होल्डर मिले और बोले चलो ऋतिक रोशन को अपॉइंट करते हैं। नहीं भैया ऐसा नहीं चलेगा, आपको जिस भी डायरेक्टर को आप small share holder director appoint करना चाहते हो या नॉमिनेट करना चाहते हो उसका कंसेंट लेके देना पड़ेगा कि भैया वो लिख के देगा हाँ मैं डायरेक्टर बनना चाहता हूं, हाँ मेरे पास डिन नंबर है डायरेक्टर बनने के लिए, और हाँ मैं 164 में डिस्क्वालीफाइड नहीं हूँ। वैसे अगर आप लॉजिकली सोचो, अभी तो आप इतने बड़े हो गए हो कि आपको समझ आ गया कि अगर 164 में डिस्क्वालीफाइड नहीं हूँ बोल रहा हूँ मतलब मेरे पास डिन है, करेक्ट। पर फिर भी तीन चीजें सर आपको हमेशा देनी पड़ेगी जब आप डायरेक्टर बनते हो। पहला आपको डिन नंबर, दूसरा आप डिस्क्वालीफाइड नहीं हो, तीसरा आपको कंसेंट देना पड़ेगा। ये सेम आपको उस नोटिस के साथ भी अटैच करके भेजना पड़ेगा। और सर क्या एक small share holder director independent हो सकता है? हाँ सर, इंडिपेंडेंट डायरेक्टर हो सकता है, लेकिन उसको 149 सबसेक्शन 6 के अंदर सारे क्राइटेरियाज भी मीट करने हैं और 149 सबसेक्शन 7 का डिक्लेरेशन भी देना है। सर जो स्मॉल शेयर होल्डर डायरेक्टर होता है क्या वो रोटेशन में is he liable to retire by rotation? No sir, he is not liable to retire by rotation. But will I include him in the total number of directors when I count the total number of directors for rotational and non-rotational? Sir वो total number of directors में include होगा, बस वो होने के बाद नॉन रोटेशनल में आके बैठ जाएगा क्योंकि 151 में लिखा है that he will not be liable to retire by rotation. ठीक है। उसके बाद सर जो स्मॉल शेयर होल्डर डायरेक्टर होता है उसका टेन्योर क्या होता है? सर वो 3 साल के लिए अपॉइंट होता है और 3 साल के लिए Appointment जब उसका खत्म हो जाता है he is not eligible for reappointment. Sir उसका जब 3 साल खत्म होता है तो उसको ठंडे होने के लिए 3 साल के लिए जाना पड़ता है। He shall not be associated with the company directly और indirectly in any manner, cooling off period of 3 years. Sir when will the small share holder director be said to have vacated his office? अगर सर 164 हो जाता है या 167 हो जाता है या 149 सबसेक्शन 6 हो जाता है। सर आप अपने आप को ही पढ़ा लो, हमारा तो कोई रिवीजन नहीं हो रहा है। अरे सुनो, 164 में अगर वो डिस्क्वालीफाई हो जाता है या 167 में उसका वो ऑफिस वेकेट हो जाता है या 149 सबसेक्शन 6 में इंडिपेंडेंट नहीं रहता तो सर उसकी ऑफिस वेकेट हो जाएगी। और सर मैं एक साथ मैक्सिमम 20 कंपनी में small share holder directorship hold कर सकता हूँ। नहीं सर, मैक्सिमम 2 कंपनी में होल्ड कर सकता हूँ, वो भी वो कंपनीज जो कॉन्फ्लिक्टिंग या कंपीटिंग बिजनेस में नहीं होने चाहिए। सर मैं टाटा पावर और अडानी पावर में एक साथ नहीं हो सकता, मैं 2 नॉन कॉम्पिटिंग बिजनेस में हो सकता हूँ ताकि स्मॉल शेयर होल्डर अपना खुद का काम करे। सर एक बहुत इंपॉर्टेंट सवाल यहाँ आता है कि क्या कंपनी अगर, क्या अगर स्मॉल शेयर होल्डर डायरेक्टर्स जो हैं वो अगर नोटिस लिख के भेजते हैं कि भैया हमको small share holder director appoint करना है, is it mandatory for the company to appoint a small share holder director? Sir although emotionally it seems yes कि बॉस जब हजार या 1/10 of the small share holder application दे रहे हैं तो तुमको प्रॉब्लम क्या है, लेकिन लॉ कहता है सर अगर कंपनी चाहे तभी small share holder director appoint होगा सर, उस पर कोई इंपोज नहीं कर सकता। तो इवन if 1000 or 1/10 of the small shareholder, whichever is lower, are making an application, it is not mandatory for the company to appoint a small shareholder director. Sir, section 152, application of director, very important. Subsection 1, first director कौन होता है सर? फर्स्ट डायरेक्टर वो होता है जो which is who is appointed as per the provision of the article of association. Sir अगर आर्टिकल में लिखा होगा कौन, मतलब आप वाला आर्टिकल नहीं भैया, आर्टिकल ऑफ एसोसिएशन वाला आर्टिकल में लिखा होगा कि सर कौन फर्स्ट डायरेक्टर बनेगा या फिर हम फर्स्ट डायरेक्टर कैसे अपॉइंट करेंगे। सर अगर आर्टिकल में नहीं लिखा है तो क्या होगा, बोलो मन में। सब्सक्राइबर्स टू मेमोरेंडम जो है सर, सब्सक्राइबर्स टू मेमोरेंडम उनको डीम्ड फर्स्ट डायरेक्टर मान लिया जाएगा। सर जो फर्स्ट डायरेक्टर होते हैं वो अपना ऑफिस कब तक होल्ड करेंगे? तब तक जब तक एक डायरेक्टर इस प्रोविजंस के हिसाब से, इस एक्ट के प्रोविजंस के हिसाब से ड्यूली अपॉइंट नहीं हो जाता। जब वो अपॉइंट हो जाएगा फर्स्ट डायरेक्टर की ऑफिस खाली हो जाएगी। ऐसा हो सकता है कि सर कि जो फर्स्ट डायरेक्टर थे उन्हीं को डायरेक्टर अपॉइंट कर दिया, लेकिन पूरा प्रोसेस करना पड़ेगा। एंड सर सबसेक्शन ये हो गया इतना। वन पर्सन कंपनी के केस में सर जो इंडिविजुअल मेंबर है ना उसी को डायरेक्टर मान लिया जाएगा, वही फर्स्ट डायरेक्टर कहलाएगा। सर सबसेक्शन 2, हर डायरेक्टर जो कंपनी का होगा ना वो कहां से अपॉइंट होगा सर? वो जनरल मीटिंग में ऑर्डिनरी रेजोल्यूशन के थ्रू अपॉइंट होगा। ये जनरल रूल है सर, बहुत सारे एक्सेप्शंस हैं जहां पे बोर्ड भी अपॉइंट करता है, सेंट्रल गवर्नमेंट भी अपॉइंट करता है, but the general rule is every director shall be appointed in the general meeting. Subsection 3 ये कहता है सर किसी भी बंदे को डायरेक्टर नहीं बनाना जब तक उसके पास दिल ना हो, डिन ना हो। दिल नहीं होगा चलेगा सर, डिन चाहिए, डायरेक्टर आइडेंटिफिकेशन नंबर नहीं होगा तो उस बंदे को डायरेक्टर नहीं बनाना। सर लॉ में कहीं भी नहीं लिखा है कि एक माइनर डायरेक्टर नहीं बन सकता, लेकिन माइनर को डिन का एप्लीकेशन देना पड़ता है और डिन का एप्लीकेशन नहीं दे सकता वो, इसलिए वो इनडायरेक्टली डायरेक्टर नहीं बन सकता सर। ठीक है सर, अभी जो भी डायरेक्टर बनना बन रहा है ना, जब वो डायरेक्टर अपॉइंट हो रहा है उसको कंपनी को तीन चीजें देनी पड़ेगी। पहला तो दिल देना पड़ेगा, डिन देना पड़ेगा, दूसरा उसको डिक्लेरेशन देना पड़ेगा कि वो डिस्क्वालिफाइड नहीं है Appointment के लिए, और तीसरा उसको कंसेंट देना पड़ेगा। सर कंसेंट सबसेक्शन 5 में देता है वो, कंसेंट डायरेक्टर देता है कंपनी को इन फॉर्म DIR 2। DIR 2 में एक डंडा ऐड करके कंपनी भेज देती है आरओसी के पास within 30 days of such appointment DIR form 12 में। DIR 12 में कंपनी क्या भेज देती है सर कि भैया हमारे कंपनी में एक डायरेक्टर है, उसका डिन भी है। और सर जब DIR 12 भेजते हो ना, उसमें आप सारे लेटेस्ट जितने भी डायरेक्टर्स है ना सबका डिन नंबर भी अटैच करके भेज देते हो। मान लो गगन एक कंपनी में डायरेक्टर अपॉइंट हुआ, उसने DIR 2 दिया, तो सामने वो DIR 2 में जब जाता है ना तो उसमें बाकी सारे डायरेक्टर्स का भी डिन नंबर जाता है, मतलब basically an updated list of directors जाता है। सर ये जो डिन का प्रोविजन है ना उसमें ये बस ये, ये जो सबसेक्शन 5 का प्रोविजन है ना, इसमें बस ये कहते हैं कि जब तुम किसी को डायरेक्टर अपॉइंट कर रहे हो ना तो तुम जनरल मीटिंग बुलाओगे, तो जनरल मीटिंग में जो तुम एक्सप्लेनेटरी स्टेटमेंट भेजोगे ना, जनरल मीटिंग के लिए तुम नोटिस भेजते हो, नोटिस के साथ एक्सप्लेनेटरी स्टेटमेंट होता है, उसमें तुम ये लिख देना कि भैया जिस बंदे को हम डायरेक्टर अपॉइंट करना चाह रहे हैं उसके पास सारे क्वालिफिकेशंस है, सारे कंडीशंस वो मीट करता है जो भी इस एक्ट के हिसाब से चाहिए। सर 152 सबसेक्शन 6 थोड़ा टेक्निकल लेवल पे बात करेंगे sir. 152 subsection 6 retire by rotation unless specified in the article that every director shall retire at the annual general meeting, at least two-thirds of the direct total number of directors shall be those director whose period of office is liable to determination for retirement by rotation. Sir आपका, आप रैंकर हो, इसका मतलब ये नहीं कि रैंकर की तरह बढ़ाओगे, आप हमारी भाषा में बोलो अरे भैया उसमें से 2/3 डायरेक्टर कम से कम एटलीस्ट 2/3 डायरेक्टर रोटेशनल डायरेक्टर होंगे, बाकी जो 1/3 है या 1/3 से कम है वो नॉन रोटेशनल होंगे। अब सर जो 2/3 रोटेशनल है ना उसमें से 1/3 of the director shall retire by, shall be liable to retire by rotation, मतलब सर उनका टेन्योर खत्म हो जाएगा, उनकी ऑफिस वेकेट हो जाएगी, वो रीअपॉइंट हो सकते हैं लेकिन उस एजीएम में उनकी ऑफिस वेकेट हो जाएगी। सर अब सवाल ये है कि 1/3 जो 2/3 है ना वो एटलीस्ट है, मतलब क्या सर? मतलब जो 2/3 है उसमें आप क्या हायर राउंड ऑफ करोगे? जो लेकिन जो वन थर्ड है ना वो मैथमेटिकल राउंड ऑफ होगा सर, मतलब अगर 3.33 आते हैं तो 3 लोगे और 3.67 आते हैं तो 4 लोगे, ठीक है सर। सर ये बताओ कि जो वन थर्ड आप निकालने की बात कर रहे हो उनको डिसाइड कैसे करोगे? तो सर आप ये देखोगे who has held longest, who has been longest in the office, जो बहुत पुराना है वो सबसे पहले जाएगा, फीफो बेसिस पे होगा सर। लेकिन अगर फीफो बेसिस पे मान लो कोई दो डायरेक्टर ऐसे थे जो सेम डेट पे अपॉइंट हुए थे, तो या तो भैया तुम म्यूचुअल अग्रीमेंट करके निकल जाओ, अगर म्यूचुअल अग्रीमेंट नहीं करोगे तो हम लॉटरी निकालेंगे, लॉटरी में जिसका नाम आता है वो आउट, ठीक है। अब सर जो ये डायरेक्टर रिटायर होते हैं ना, उसमें कंपनी को वैकेंसी भरना होता है, एक वैकेंसी हो गई, या तो कंपनी उसी डायरेक्टर को रीअपॉइंट कर देगा या फिर एक नए डायरेक्टर को लाके अपॉइंट कर देगा। सर ये देखो, आपको ये चार्ट याद है, 10 डायरेक्टर थे टोटल, उसमें से टू थर्ड कितने हुए सर? 7। तो 7 डायरेक्टर को आपको निकालना, आपको रोटेशनल डायरेक्टर में लाना पड़ेगा, क्योंकि एटलीस्ट है सर, इसलिए 7 हो गए। वैसे मैथ्स में भी 7 ही होते टू थर्ड। अब सर टू थर्ड में से जो वन थर्ड है ना वो निकल जाएँगे सर, मतलब 2 डायरेक्टर कम से कम निकल जाएँगे। वो 2 डायरेक्टर कौन होंगे सर? जो फीफो बेसिस पे या फिर म्यूचुअल अग्रीमेंट पे डिसाइड कर लो या फिर लॉटरी निकाल के तुमको आउट कर देंगे। सर ये जो टोटल नंबर ऑफ डायरेक्टर है ना सबसे ऊपर, इसमें दो तरह के डायरेक्टर्स इंक्लूड कभी मत करना। पहला इंडिपेंडेंट डायरेक्टर, इंडिपेंडेंट डायरेक्टर को 152 सबसेक्शन 6 एंड 152 सबसेक्शन 7 का प्रोविजन ही नहीं एप्लीकेबल है, he will not be included in the total number of director. Sir small share holder director include होगा टोटल नंबर ऑफ डायरेक्टर में, ठीक है। अब सर इतना याद रखना, जो एजीएम में अपॉइंट होता है वही एजीएम में निकाला जा सकता है, इसलिए आगे चल के जो 161 में एडिशनल ऑल्टरनेट ये सब पढ़ेंगे हम, वो नॉन रोटेशनल के कैटेगरी में आते हैं सर, उनको आप रोटेशनल में नहीं डाल सकते। उसके बाद सर ये जो प्रोविजन है पूरा का पूरा, this is not applicable to unlisted government company and 100% subsidiary of unlisted government company. Sir लोग बहुत कंफ्यूज होते हैं, मैनेजिंग डायरेक्टर रोटेशनल होगा या नॉन रोटेशनल होगा, और वो इमोशनल हो जाते हैं सर कि मैनेजिंग डायरेक्टर रोटेशनल कैसे होता है, वो निकल जाएगा तो कंपनी कौन चलाएगा। ऐसा नहीं है सर, मैनेजिंग डायरेक्टर या जो भी होल टाइम डायरेक्टर होता है उन वो जब अपॉइंट होते हैं ना तो उनके साथ अग्रीमेंट साइन होता है, तो बोर्ड ऑफ डायरेक्टर उसमें जो लिखेगा वो सही। अगर वो लिखेगा भाई तुम रोटेशनल होगे तो तुम रोटेशनल होगे, वो लिखेगा तुम नॉन रोटेशनल होगे तुम नॉन रोटेशनल होगे। लेकिन याद रखना सर, किसी भी कंपनी में नॉन रोटेशनल जो है ना वो मैक्सिमम वन थर्ड हो सकता है। कभी कभी हमने आगे क्वेश्चन देखा तो क्वेश्चन आता है कंपनी में क्या 10 एडिशनल डायरेक्टर अपॉइंट हो सकता है, हम जोश जोश में लिख देते हैं हाँ सर ऐसी कोई लिमिट नहीं है, लेकिन याद रखना अगर उस कंपनी को रोटेशन नॉन रोटेशन का प्रोविजन एप्लीकेबल है ना तो नॉन रोटेशनल मैक्सिमम वन थर्ड हो सकते हैं। सर, सर ये जो प्रोविजन है ना पूरा का पूरा, this is not applicable to a private company. अगर आप देखोगे it starts with in case of a public company, ठीक है। आगे बढ़ो सर। सर जो डायरेक्टर के ऑफिस में वैकेंसी होती है ना, उसको या तो आप वापस से अपॉइंट कर दो किसी डायरेक्टर को, या फिर नए डायरेक्टर को अपॉइंट कर दो, या फिर सर आप एक्सप्रेसली एक रेजोल्यूशन पास कर दो that we will not fill the casual vacancy. Hello guys, good morning, सुनो नींद आ गई, सुनो जाओ मुंह धो के आओ, ऐसे मेरे टीचर ने एक बार मेरे को बोला था। सुनो सर, जो डायरेक्टर रिटायर होता है उसके जगह में या तो आप किसी नए डायरेक्टर को अपॉइंट कर दो, या फिर उसी बंदे को आप अपॉइंट कर दो, या फिर आप एक्सप्रेसली एक रेजोल्यूशन पास कर दो कि भैया हमको ऑफिस में वैकेंसी की भरने की जरूरत नहीं है, हम नहीं भरेंगे। अगर तीनों में से कुछ भी नहीं करोगे सर आपकी मीटिंग हो जाएगी एडजर्न। आप अब इतने बड़े हो गए हो कि एडजर्नमेंट समझ आ गया आपको। Adjournment, adjournment is merely a continuation of the original meeting. Adjourn meeting sir कब होगी? Same time next week, same day, same place, same सब, सब सेम सर, बस नेक्स्ट वीक हो जाएगा। सर एडजर्न मीटिंग में भी ये तीनों में से कोई एक चीज डिसाइड कर लेना, या तो किसी को रीअपॉइंट कर लेना, या फिर उसी को रीअपॉइंट कर लेना, या नए को अपॉइंट कर लेना, या एक्सप्रेसली रिजॉल्व कर लेना। तीनों नहीं किया सर वापस एडजर्न नहीं होगा। इस केस में जो रिटायरिंग डायरेक्टर है they shall be automatically reappointed, but there are 5 case where the automatic reappointment will not happen. L W R 164, 162, L lost where a resolution for appointment was put up but lost, W where he has expressed his unwillingness to continue as a director, R where a resolution whether ordinary or, uh, special resolution was required to be passed as per the provision of this act. 164 if that person is disqualified under section 164, 162 sir if 162 is applicable in this case. Sir अगर ये पांच डायरेक्ट पांच केस में से कहीं भी आप फॉल करते हो तो ऑटोमेटिक रीअपॉइंट नहीं होगा, वरना सर ऑटोमेटिक रीअपॉइंटमेंट हो जाएगा। सर सवाल ये है कि हमने बोला लोग एनुअल जनरल मीटिंग में रिटायर होते हैं, लेकिन सर एनुअल जनरल मीटिंग अगर लास्ट डेट पे होल्ड ही नहीं हुआ तो सर लॉ कहता है कि या तो अगर आपका annual general meeting last date तक होल्ड नहीं हो रहा है ना, तो दो ही कारण हो सकता है। या तो आपने जाके ट्राइब्यूनल से रिक्वेस्ट कर लिया कि भाई due to unavoidable circumstances we could not hold the AGM and direct tribunal give you an extension, ठीक है, in which case the extended date shall be considered as the last due date of AGM. लेकिन सर मान लो आप जबरदस्ती as a company you don't want to operate well and you did not call for an AGM, in that case sir जिस जो, जो, जो लास्ट डेट ऑफ एजीएम होगा ना उस दिन आपके सारे डायरेक्ट जो भी आपके डायरेक्टर्स रिटायर होने वाले थे वो रिटायर हो जाएंगे, माना जाएगा, कोई ऑटोमेटिक रीअपॉइंट नहीं होगा सर। सर सेक्शन 153 से 159 दिल की बात करता है, डिन की बात करता है, डायरेक्टर आइडेंटिफिकेशन नंबर। सर वो कहता है हर इंडिविजुअल जिसको डायरेक्टर बनना है वो डिन होना चाहिए उसके पास। डिन के लिए वो सेंट्रल गवर्नमेंट को एप्लीकेशन देगा सर, कौन से फॉर्म में? DIR 3 फॉर्म में। DIR 3 मैंने आपको दिखाया था सर, याद करो DIR 3 में क्या होता है, बेसिक डिटेल्स होते हैं, नाम, पता, कहाँ रहता है, क्या खाता है, क्या जेंडर है, ये सारी चीजें होती है। उसके बाद सर इंपॉर्टेंट में क्या होता है, इंपॉर्टेंट में दो चीजें होती है सर, सर्टिफिकेशन और वेरिफिकेशन। एक तो उसको खुद अपना डिजिटल सिग्नेचर अटैच करके उसको सर्टिफाई करना पड़ेगा कि हाँ भैया ये मैं ही हूं जो फॉर्म भर रहा हूं, और सर उसके बाद वेरिफिकेशन भी कौन करके देगा सर, कंपनी में से 5 लोग वेरिफिकेशन आपको करके दे सकते हैं फॉर्म का। कौन 5 लोग सर? कंपनी का फुल टाइम कंपनी सेक्रेटरी अगर है, मैनेजिंग डायरेक्टर है, कोई और डायरेक्टर है, सीईओ है, सीएफओ है, ये 5 लोग सर कंपनी के बिहाफ में आपके डिन में नीचे साइन करेंगे। और सर इसका मतलब ये बहुत क्लियरली है कि मैं सोते सोते उठा और मैं बोला चल यार डिन फाइल कर, डिन के लिए फाइल कर देते, नहीं होगा। अगर आप डिन के लिए फाइल करना चाहते हो आपके पास कोई कंपनी का सपोर्ट होना चाहिए। पर सर अगर मैं खुद की एक कंपनी खोलना चाहता हूँ, मेरे को किसी और कंपनी में डायरेक्टर नहीं बनना है, तो क्या करूंगा? तो भैया एक बहुत सिंपल फॉर्म है, स्पाइसी फॉर्म है sir, I N C 32। INC 32 sir, it is a form under the SPICE, SPICE's simplified proforma for incorporation of a company electronically. Sir SPICE करके सर क्या होता है ना, कंपनी इनकॉर्पोरेट करने के लिए बहुत सारे फॉर्म्स लगते थे सर पहले, इतने पहले ये फॉर्म भरो वो फॉर्म भरो, लोगों को पता भी नहीं रहता था। अब सर इन्होंने सारे फॉर्म को कोलेट कर दिया है और 3-4 फॉर्म बना दिए हैं सर। उनमें से एक फॉर्म है I N C 32, उसमें आपको बहुत सारे डिटेल देने होते हैं सर। उसमें आप ना जो लोग डायरेक्टर बनाना चाहते हो प्राइवेट कंपनी में उनके भी नाम दे दो तो उनको भी डिन अलॉट हो जाएगा। I N C 32 के थ्रू ही आपको DIR 3 file नहीं करना पड़ेगा। बस एक ही चीज का ध्यान रखना पड़ेगा सर, जो I N C 32 form है ना उसमें मैक्सिमम 3 लोगों को ही डायरेक्टरशिप मिल सक, डिन नंबर मिल सकता है। ऐसा नहीं कि 30 लोगों को डिन नंबर दिलवा दिया प्राइवेट कंपनी में, वैसे भी 15 से ज्यादा डायरेक्टर हो नहीं सकते। कहाँ पढ़े थे सर? 149 सबसेक्शन 1 में। सर जो आपका डिन नंबर होता है ना वही आपका डीपिन नंबर भी होता है। एलएलपी एक्ट कहता है कि अगर आपको एलएलपी, किसी एलएलपी में अगर डेजिग्नेटेड पार्टनर बनना है ना तो आपको डीपिन नंबर होना चाहिए। लेकिन सर अगर आपके पास दिल है, डिन है तो डीपिन नहीं लगेगा। आज बहुत दिल दिल हो रहा है, वैलेंटाइंस डे बहुत दूर है। सुनो सर, 153 में मैंने एप्लीकेशन दिया, 154 में मेरे को अलॉटमेंट हो जाएगा। 154 में अलॉटमेंट कौन करेगा सर? सेंट्रल गवर्नमेंट करेगा। उसको बोला गया है भाई तू बहुत ढीला काम करता है, एक महीने के अंदर अंदर तू रिवर्ट कर दे, या तो तू एप्लीकेशन अप्रूव करेगा या रिजेक्ट करेगा। अगर अप्रूव कर रहे हैं तो एक महीने के अंदर अंदर रिवर्ट कर दे और साथ में उसको डिन नंबर भी दे दे। मतलब अगर आपकी एप्लीकेशन कंप्लीट है एक महीने के अंदर अंदर डिन आ जाएगी सर। अगर आप अप्रूव नहीं कर रहे हो तो आप रिजेक्ट कर रहे हो, रिजेक्ट करना है भी तो सर एक महीने के अंदर अंदर रिजेक्ट कर दे, उसको कम्युनिकेशन कर देना। कम्युनिकेशन कैसे करोगे सर? या तो पोस्ट कर देना या इलेक्ट्रॉनिक मोड के मोड से कर देना, लेकिन एक महीने के अंदर कर देना। सर रिजेक्ट नहीं करना है सर, फॉर्म में कुछ डिफेक्ट है, मतलब उसको हमने बोला था प्रेजेंट एड्रेस का प्रूफ अटैच करके दे, उसने गलती से पैन कार्ड अटैच कर दिया सर, एप्लीकेशन में डिफेक्ट है, या उसको बोला था अटैच करके दे, उसने अटैच ही नहीं किया सर, मतलब एप्लीकेशन इनकम्प्लीट है। In that case the central government will intimate the applicant कि बॉस कैसे इंटीमेट करेगा, एक तो अपने खुद के वेबसाइट में डालेगा और उसको ईमेल भी करेगा कि भाई तेरा जो एप्लीकेशन है ना वो इनकम्प्लीट है, उसको तू 15 दिन के अंदर अंदर, जिस दिन हमने वेबसाइट में डाला और जिस दिन ईमेल आया उसके 15 दिन के अंदर अंदर तो उसको रेक्टिफाई करके दे दे। सर अब जब सामने वाले को बोला तो सामने वाला तीन चीज करेगा, या तो वो रेक्टिफाई करे कर देगा अच्छे से, अगर वो रेक्टिफाई कर देगा सर तो सेंट्रल गवर्नमेंट को बोला भाई तू डेन एलोकेट कर देना उसके बाद। पर सर अगर उसने रेक्टिफाई किया बट ठीक से नहीं किया, तो सर अगर आपने ठीक से रेक्टिफाई नहीं किया ना तो सेंट्रल गवर्नमेंट आपके एप्लीकेशन को रेफ्यूज कर देगा और वो बोलेगा भाई फ्रेश एप्लीकेशन फाइल कर। पर सर अगर उसने डिफेक्ट ठीक करने की कोशिश भी नहीं की, मतलब वो रिस्पॉन्ड ही नहीं किया sir, in that case the central government will treat such application as invalid, treat and label such application as invalid, और सर सामने वाले को बाद में फ्रेश फाइलिंग ही करना पड़ेगा।
सर 154 में ये होता है। 155 में क्या होता है सर, आपको एक से ज्यादा दिन नहीं हो सकता, एक ही दिन होना दिन होना चाहिए आपके पास। 156 जैसे ही आपके पास डिन नंबर एलोकेट होकर के आता है, आप कंपनी को इंटीमेट कर देना सर ये रेडंडेंट प्रोविजन है, ये आज के डेट में एप्लीकेबल नहीं है, ये तब के लिए था। ये जो डिन का प्रोविजन है करीबन 2007-2008 में आया था, तब इन्होंने बोला था जितने भी एग्जिस्टिंग डायरेक्टर तुम डिन के लिए अप्लाई कर रहे हो ना, तुम्हारा डिन जैसे ही तुम्हारे पास आएगा एक महीने के अंदर अंदर जा करके तुम एप्लीकेशन दे देना, तुम कंपनी को बता देना कि डिन आ गया। जैसे ही कंपनी को 156 में तुम बताओगे ना, वो 167, 157 में जाके आरओसी को बता देगा कि भैया मेरे एक डायरेक्टर का डिन आ गया, लेकिन कंपनी को बोला तू 15 दिन के अंदर जाके बता देना, तेरे को एक महीने का टाइम नहीं देंगे, 15 डेज के अंदर अंदर तू जाके बता देना। सर जो डायरेक्टर कंपनी को बताएगा that is in form DIR 3B, जो कंपनी आरओसी को बताएगी that is in form DIR 3C। Sir अगर कंपनी या जो भी उसके ऑफिसर है जिनकी जिम्मेदारी थी ये बताना, अगर वो नहीं बताते हैं ना तो उनको कम से कम 25,000 की पेनल्टी लगेगी और कंटिन्यूइंग डिफॉल्ट में हर दिन का 100 रुपए लगेगा सर, बट मैक्सिमम 1 लाख रुपए लगेगा, 1 लाख रुपए से ज्यादा नहीं लगेगा। सर 158 आपके पास जो भी डिन होगा, आप जो भी रिटर्न्स इंफॉर्मेशन पर्टिकुलर्स फाइल करोगे हर जगह अपना डिन लिख देना, चाहे वो कंपनी बना रही है या डायरेक्टर बना रहे है, हर जगह अपना डिन लिख देना सर। और 159 अगर आप सेक्शन 152 जो पूरे Appointment of Directors की बात करते हैं, या फिर 155 एक से ज्यादा डिन नहीं रखने की बात करते हैं, या 156 इंटीमेट करने की बात करते हैं, अगर उसमें आप कोई भी कॉन्ट्रावेंशन करते हो आप पे पेनल्टी लगेगी। कितनी पेनल्टी लगेगी सर? पहले वहां पे जेल लिखा हुआ करता था, अब सर इन्होंने जेल के बहुत सारे प्रोविजंस हटा दिए हैं। अब सर फाइन ये है पचास हजार रुपये मिनिमम लगेगा सर, पचास हजार रुपये तक का लगेगा और दिन का पांच सौ रुपये लग सकता है सर। ये कॉन्ट्रावेंशन हो गया। सर कुछ और पॉइंट्स भी हैं, जैसे कि डिन नंबर क्या मैंने एक बार ले लिया तो मेरे पास लाइफ टाइम के लिए? नहीं सर, आप चाहो तो डिन आपका कैंसिल करवा सकते हो, डीएक्टिवेट करवा सकते हो, सरेंडर भी करवा सकते हो, चाहो तो भी करवा सकते हो, कभी-कभी ना चाहो तो भी हो जाता है। क्या सर क्या बोल रहे हो? अगर सर आपका डिन डुप्लीकेट हो गया है, मतलब आपका डिन किसी तरीके से गलती से आपको दो डिन मिल गया, आपको एक से ज्यादा डिन मिल गया है, डिन डुप्लीकेट हो गया है, तो सर आप अपना डिन सरेंडर कर सकते हो। अगर बाद में सेंट्रल गवर्नमेंट को पता चला कि आपने डिन रॉन्गफुल मैनर से या फ्रॉडलेंट मैनर से ऑब्टेन किया, मतलब सर जो सर्टिफाई करना था या वेरीफाई करना था आपने गलत डॉक्यूमेंट्स अटैच कर दिए या गलत सिग्नेचर डाल दिया, तो सर वो चाहे तो आपका डिन कैंसिल कर सकता है। आपकी अगर डेथ हो गई या अगर आप अनसाउंड माइंड के हो गए, या फिर सर आपको इनसॉल्वेंट डिक्लेयर कर दिया गया, if you are adjudicated as insolvent, तो सर इंसॉल्वेंट मतलब बेरोजगार होता है ना, नालायक हो। इंसॉल्वेंट मतलब अगर आपको दलाल, दल, बैंकरप्ट सर, बैंकरप्ट, अगर आपको इंसॉल्वेंट एडजस्ट कर दिया गया है कि भैया आपके पास असेट्स जो है वो लाइबिलिटी से कम है, बैंकरप्ट नहीं होता वैसे इंसॉल्वेंट का मतलब। मेरे जो पुराने बैच के स्टूडेंट्स भी बैठे हैं, वो जो आईबीसी पढ़ के बैठे हैं, वो मेरे को मार देंगे सर। जो इंसॉल्वेंट अगर आप एडजस्ट हो गए हो तो वो आपको डिन नंबर सरेंडर करना पड़ेगा या आपका डिन कैंसिल भी हो जाएगा। और लास्ट सर इन्होंने बोला भैया डी I R five करके एक फॉर्म है, उसमें तेरे को चाहिए ना तो तू सरेंडर का एप्लीकेशन डाल देना, लेकिन जब तू सरेंडर करेगा ना तो ये हम एक चीज देखेंगे कि तेरा जो डिन जो तू सरेंडर करने जा रहा है ना वो कभी भी यूज ना हुआ हो, उससे रिलेटेड तूने कोई भी फाइलिंग ना की हो, अगर ऐसा है तो तेरा डिन सरेंडर भी हो जाएगा सर। मतलब डिन कैंसिल, डीएक्टिवेट, सरेंडर कुछ भी होता है, एक ही फॉर्म यहाँ पे आया सर डी I R five. उसके बाद सर डी I R three में जो हमने फाइलिंग की थी ना उसमें हमने नाम, पता, एड्रेस, जेंडर सब दिया। अगर मान लो अभी आपका कल का जेंडर, कल को आपका जेंडर चेंज हुआ तो आपको इंटीमेशन तो देना पड़ेगा ना भाई, डिटेल्स चेंज हुए हैं जो मैंने फाइल किया था, तो आप डी I R six में इंटीमेशन दे सकते हो। जिस दिन भी आपका डी I R three का डेटा चेंज हुआ उससे तीस दिन के अंदर अंदर आपको डी I R six में देना पड़ेगा। इतना स्माइल मत करो, अगर अभी आपको समझ आ गया होगा जेंडर चेंज का एप्लीकेशन यहां से नहीं होगा, अपने को D I R three K Y C करके भी एक फॉर्म है। सुनो सर, अगर जब आप D I R six file करोगे तीस दिन के अंदर अंदर तो सेंट्रल गवर्नमेंट को भी तो टाइम देना चाहिए ना वो डेटा अपडेट करने के लिए। सेंट्रल गवर्नमेंट को कोई टाइम नहीं दिया, बोले जब मर्जी हो तब तू डेटा अपडेट करना, लेकिन सेंट्रल गवर्नमेंट जब तू रिवाइज डेटा अपडेट कर देगा ना, तू एक काम करना, जाके आरओसी को बता देना कि भैया तुम्हारा जो तुम्हारे अंडर एक कंपनी है, उस कंपनी में एक डायरेक्टर है, उसका जेंडर चेंज हुआ है या एड्रेस चेंज हुआ है। और सर जैसे ही तुमको बताएगा डायरेक्टर को, तो डायरेक्टर तुम जाकर के कंपनी को बता देना कि भैया जेंडर चेंज हुआ है। प्रॉब्लम वाली बात होगी, लेकिन पंद्रह दिन के अंदर फिर भी बता देना। सर एक फॉर्म हमने पढ़ा D I R three K Y C, बहुत नया, बहुत प्रैक्टिकली इंपॉर्टेंट फॉर्म है सर। क्या कहता है कि अगर आप डी I R, अगर आप एक डायरेक्टर हो ना तो फाइनेंशियल ईयर नाइनटीन ट्वेंटी से स्टार्ट हुआ है सर, आपको एक D I R three K Y C form भरना पड़ेगा जिसमें आपको अपने सारे अपडेटेड डिटेल्स भरने पड़ेंगे। मैंने आपको क्लास में दिया, दिखाया था name, mobile number, email ID, present address, ये सारी चीजें बता करके आपको फाइल करनी पड़ेगी। हर फाइनेंशियल ईयर का ना थर्टीएथ सितंबर से पहले फाइल करना फाइल करना पड़ता है। अगर डेडलाइन से पहले फाइल कर दिया तो फ्री है, बाद में फाइल किया तो पांच हजार रुपए की पेनल्टी है सर। सर इसका रीजन ये था सर क्योंकि डेटा बैंक बहुत पुराना होता जा रहा था, उसको अपग्रेड करना था, तो इन्होंने बोला भैया फाइल करनी पड़ेगी। सर D I R three K Y C अब बहुत लंबा फॉर्म होता है और उसमें ना आपको पता होगा अगर कॉस्ट अकाउंटेंट, कंपनी सेक्रेटरी या सी एस का सिग्नेचर भी लगता है, मतलब वो पैसे भी मांगेंगे। तो सर लॉ ने बोला कि भैया एक बारी दो बारी तुम D I R three K Y C file कर दो, लेकिन जब एक बार D I R three K Y C file कर दी ना तो उसके बाद हम आपको ऑप्शन देंगे तुम D I R three K Y C web file कर सकते हो। पर सर वेब तभी फाइल कर सकते हो अगर आपका कोई डेटा रिवाइज ना हुआ हो। अगर मान लो आपको फिर से जेंडर चेंज करना है तो आपको D I R three K Y C he file करना पड़ेगा, वेब नहीं फाइल कर सकते। वेब तभी फाइल कर सकते हो, आप अपना नंबर डालोगे, ओटीपी आएगा, ओटीपी डालोगे, आपका सारा डिटेल आएगा, आप क्लिक करोगे this detail is correct, confirm file, तो सर तभी आप D I R three K Y C file कर सकते हो, केवाईसी वेब फाइल कर सकते हो। सर डेडलाइन मैंने क्या बताया, किसी भी फाइनेंशियल ईयर से रिलेटेड अगले फाइनेंशियल ईयर में थर्टीएथ सितंबर तक आपको फाइल करना पड़ेगा। बस सर बहुत क्लेरिकल काम था, छोड़ दो आर्टिकल वाले काम, आगे बढ़ते हैं। सर सेक्शन 160 कहता है appointment of director other than retiring director, मतलब जो डायरेक्टर छोड़ के जा रहा है उसके अलावा किसी नए बंदे को अपॉइंट करना है तो क्या करें सर? तो उसने बोला देख भाई सबसे पहले तो कंपनी को बताना पड़ेगा ना किसी नए बंदे को अपॉइंट करना है, तो उसने बोला या तो वो बंदा खुद जिसको अपॉइंट होना है या फिर उसके बिहाफ में कोई मेंबर जो उसको डायरेक्टर बनाना चाहता है वो एक नोटिस भेजेगा कंपनी को मीटिंग के 14 दिन पहले। मीटिंग के क्यों सर? क्योंकि किसी भी बंदे को डायरेक्टर बनाना है तो जनरल मीटिंग में ही बनाओगे, तो जनरल मीटिंग के कम से कम 14 दिन पहले आपको नोटिस भेजना पड़ेगा कि भैया हमको एक डायरेक्टर नॉमिनेट करना है। वो जो नोटिस होगा सर वो रजिस्टर्ड ऑफिस पे भेजोगे कंपनी को। पर सर वैसे तो मेरा मन करेगा, मैं रिलायंस में शेयर होल्डर हूं, मैं नोटिस लिख के भेज दूंगा मस्त, मेरे को ऋतिक रोशन को अपॉइंट करने का है। लॉ ने बोला नहीं भैया 1 लाख रुपए की डिपॉजिट भी देनी पड़ेगी और वहीं पे मैं रुक जाऊंगा, 1 लाख रुपए डिपॉजिट नहीं दे पाऊंगा। तो सर 1 लाख रुपए की डिपॉजिट देनी पड़ेगी आप जब नोटिस भेज रहे हो 14 दिन पहले, अगर आपको किसी डायरेक्टर को अपॉइंट करना है। सर अब जब कंपनी को वो नोटिस मिलेगा तो क्या होगा, जब कंपनी को वो नोटिस मिलेगा ना, कंपनी वो नोटिस को सामने शेयर होल्डर्स को भेजेगी। क्यों सर? अगर मान लो मैंने कंपनी को भेजा कि भैया मेरे को मिस्टर ऋतिक को अपॉइंट करना है एज ए डायरेक्टर, तो शेयर होल्डर्स को पता भी होना चाहिए ना ये कौन से ऋतिक की बात कर रहा है, उसकी क्वालिफिकेशन क्या है, क्या काम करता है, कौन से कंपनी में डायरेक्टर है। तो सर जनरल मीटिंग के 7 दिन पहले आप शेयर होल्डर्स को वो नोटिस फॉरवर्ड करोगे, बोलोगे मिस्टर ऋतिक को हम इस जनरल मीटिंग में अपॉइंट करने का प्रपोजल रखने वाले हैं, तुम अपना होमवर्क करके आना। सर आप 7 दिन पहले नोटिस भेजोगे कैसे? अगर आप एनुअल जनरल मीटिंग बुला रहे हो तो आपकी नोटिस तो 21 दिन पहले चले गई है, 21 क्लियर डेज पहले। तो लॉ ने बोला देखो भैया आपके पास सबके ईमेल आईडी होते हैं, जिसके भी ईमेल आईडी है सबको ईमेल कर दो और अपने वेबसाइट पे डाल दो, और जिनकी ईमेल आईडी नहीं है उनको आपको फिजिकल भेजना पड़ेगा। पर आपको ये सब झंझट अगर नहीं करना है ना तो आप एक काम करो, जाके अखबार में छाप दो, 2 न्यूज़पेपर में सर, एक इन वर्नाक्युलर लैंग्वेज, दूसरा इन इंग्लिश लैंग्वेज। ये 2 न्यूज़पेपर में आपको छापना पड़ेगा सर। समरी में आपको मैंने लीगल वर्डिंग्स दिए हैं क्योंकि सर ये वाला जो वर्नाक्युलर लैंग्वेज और इंग्लिश लैंग्वेज का जो प्रोविजन है ये बहुत बहुत आगे बहुत जगह रिपीट होने वाले हैं। तो बेर एक्ट से एक बार पढ़ लोगे ना तो आगे जाके सिर्फ ऐसे रिवाइज कर सकते हो vernacular and English language. Sir पर एक बात बताओ, हमने नोटिस भेज दिया जनरल मीटिंग में, जनरल मीटिंग हुआ और मैंने जिसको मैंने मिस्टर ऋतिक को अपॉइंट करने की बात की थी, मिस्टर ऋतिक अपॉइंट हो गया सर। अब जो 1 लाख रुपए मैंने दिए थे उसका क्या? तो लॉ कहता है वो जो डिपॉजिट तुम दे रहे हो ना वो रिफंड हो जाएगा। रिफंड दो ही सिनेरियो में होगा सर। पहला, अगर रिफंड तभी होगा अगर आपने जिस बंदे को नॉमिनेट किया था वो इलेक्ट हो गया एज अ डायरेक्टर, वो डायरेक्टर बन गया, या फिर सर उसको 25% से ज्यादा वोट आ गए of the total valid votes. Sir total valid votes क्यों लिखते हैं सर? वैलिड इसलिए लिखते हैं क्योंकि मान लो अगर बैलेट से वोटिंग हो रही है, मान लो अगर टेक्निकलिटी पे मत घुसना, मान लो पोस्टल बैलेट से वैलिड होती है, वोटिंग होती है, तो सर वैलिड वोट वही होता है जिसमें सील लगा हुआ है जब वोट आ रहा है। अगर सील टूटा हुआ रहेगा ना तो वो वोट वैलिड नहीं माना जाएगा। तो 25% से ज्यादा अगर वैलिड वोट्स किसी को मिल गए तभी वो डायरेक्टर डायरेक्ट तभी वो पैसे आपके रिफंड होंगे।
ठीक है सर, पर सर इन्होंने तीन एक्सेप्शन दिया कि तीन केसेस में आपके को डिपॉजिट्स भी नहीं भरने पड़ेंगे। पहला सर बोलो, अगर आप इंडिपेंडेंट डायरेक्टर को अपॉइंट करने की बात कर रहे हो। दूसरा, अगर आप किसी डायरेक्टर को अपॉइंट करने की बात कर रहे हो लेकिन आप कौन हो, nomination remuneration committee, if such director is recommended by nomination remuneration committee. Third, in case where there is no nomination remuneration committee, such director is recommended by the board. अगर इन तीनों में से कोई भी केस है ना सर, तो आपको डिपॉजिट्स नहीं देना पड़ेगा, रिफंड तो दूर की बात है। सर इसके बाद शुरू होता है एक्सेप्शन। सबसे पहला एक्सेप्शन, सेक्शन 8 कंपनीज को इन्होंने बोला कि भैया तुम, तुम्हारा जो बोर्ड ऑफ डायरेक्टर है ना वो डिसाइड कर सकता है अगर किसी डायरेक्टर को 25% से कम भी वोट मिले ना किसी पर्सन को, तो उसके भी पैसे वापस कर सकता है। ये क्या हो गया सर, डायरेक्टर का प्रेरोगेटिव हो गया बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स का। उसके बाद सर इन्होंने बोला निधि कंपनी तुम्हारे केस में हमारा जो 1 लाख रुपए का डिपॉजिट है ना उसको हम 10,000 रुपए का डिपॉजिट लगेगा, तुमको 1 लाख रुपए का डिपॉजिट नहीं देना पड़ेगा। सर उसके बाद इन्होंने बोला ये जो ऊपर के पूरे सेक्शंस है ना ये तीन तरह की कंपनीज को एप्लीकेबल नहीं है। पहला प्राइवेट कंपनीज, मतलब प्राइवेट कंपनी में 160 का पूरा प्रोसीजर एप्लीकेबल नहीं है। सेक्शन 8 कंपनीज, सर आप क्या बोल रहे हो, अभी आपने बोला कि सेक्शन 8 कंपनीज में 25% से कम भी वोट होगा तो पैसे वापस हो जाएंगे, अब आप बोल रहे हो सेक्शन 8 कंपनी को एप्लीकेबल नहीं है। भैया ये वो सेक्शन 8 कंपनीज को एप्लीकेबल नहीं है जिसके आर्टिकल ऑफ एसोसिएशन में ये लिखा है कि इलेक्शन पोस्टल बैलेट से होगा, अगर ऐसा लिखा है तो 160 का प्रोविजन एप्लीकेबल नहीं है। और third sir 100% government company and wholly owned subsidiary thereof, इन लोगों को 160 का प्रोविजन एप्लीकेबल नहीं होगा। 161 सर चार तरह के डायरेक्टर है जो बोर्ड ऑफ डायरेक्टर खुद अपॉइंट करता है। सबसे पहला सर एडिशनल डायरेक्टर। क्या चारों डायरेक्टर में पावर, जो चार तरह के डायरेक्टर हम पढ़ने वाले हैं, क्या चारों के चारों में आर्टिकल्स को पावर देने पड़ेंगे? नहीं सर, सबसेक्शन 4 में लॉ पावर देता है वैकेंसी भरने का, वहां पे आर्टिकल्स की जरूरत नहीं है। बाकी तीनों सबसेक्शन में आर्टिकल्स का, आर्टिकल्स में ये लिखा होना चाहिए कि भाई बोर्ड के पास पावर है। चलो कंफ्यूज मत हो, लाइन बाय लाइन जाते हैं। Additional director sir, additional director का पर्पस क्या है भैया, हमको किसी को अभी अपॉइंट कर लेना है, बाद हम, बाद में हम शेयर होल्डर की मीटिंग में उसको प्रॉपरली अपॉइंट करवा लेंगे। तो लॉ क्या कहता है सर, अगर आर्टिकल ऑफ एसोसिएशन पावर देता है तो बोर्ड एडिशनल डायरेक्टर अपने डिस्क्रिप्शन पे अपॉइंट कर सकता है। सर बस एक ही एक्सेप्शन है कि वो बंदा जो जनरल मीटिंग में डायरेक्टर अपॉइंट नहीं हो पाया, मतलब हमने रेजोल्यूशन रखा था वो हार गया, उसको तुम एडिशनल डायरेक्टर मत अपॉइंट कर लेना, क्योंकि the intention of this provision is not to bypass law. ठीक है सर, ये जो बंदा अपॉइंट होता है इसका टेन्योर क्या होगा sir, he will remain in the office till the immediately next annual general meeting और the last due date for holding whichever is earlier. Sir यहाँ पे एनुअल जनरल मीटिंग लिखा है, सिर्फ जनरल मीटिंग नहीं लिखा है। और सर ये जो एडिशनल डायरेक्टर है ये बोर्ड मीटिंग में भी अपॉइंट हो सकता है या रेजोल्यूशन बाय सर्कुलेशन से भी अपॉइंट हो सकता है, ऐसा कोई रेस्ट्रिक्शन नहीं है कि सिर्फ बोर्ड मीटिंग पे अपॉइंट होगा। सर क्वेश्चन ये है कि जो एडिश-, जो मैनेजिंग डायरेक्टर या होल टाइम डायरेक्टर होते हैं, क्या वो भी एडिशनल डायरेक्टर हो सकते हैं? नहीं नहीं, क्वेश्चन ये है कि जो एडिशनल डायरेक्टर होता है क्या वो मैनेजिंग डायरेक्टर अपॉइंट हो सकते हैं? हाँ sir, additional director is very well a director in, in his own capacity and a managing director is given the office of a managing director, but first and foremost he has to be a director. तो एडिशनल डायरेक्टर भी डायरेक्टर होता है, इसलिए उसको मैनेजिंग डायरेक्टर बना सकते हैं। सर क्या additional director retire by rotation होता है? क्या आप एडिशनल डायरेक्टर को निकाल सकते हो? नहीं सर, जो एजीएम में अपॉइंट होते हैं वही एजीएम में निकलते हैं। Additional director board of director की मीटिंग में अपॉइंट होता है, उसको आप नहीं निकाल सकते। Sir alternate director, a very redundant provision but a very important provision from exam point of view. Sir अगर आपको बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स को अगर अथॉरिटी मिलती है आर्टिकल से या फिर बोर्ड रेजोल्यूशन या फिर रेजोल्यूशन से जो जनरल मीटिंग में पास हुआ है, या तो आप आर्टिकल में पावर दे दो या फिर आप ऑर्डिनरी रेजोल्यूशन पास करवा के जनरल मीटिंग में पावर दे दो कि बोर्ड ऑफ डायरेक्टर तुम एक ऑल्टरनेट डायरेक्टर अपॉइंट कर सकते हो। अगर कोई भी डायरेक्टर इंडिया के बाहर जा रहा है तीन महीने या उससे ज्यादा के लिए, तो उसके एब्सेंस में आप किसी को ऑल्टरनेट डायरेक्टर अपॉइंट कर सकते हो, लेकिन दो लोग ऑल्टरनेट डायरेक्टर नहीं हो सकते सर। सबसे पहले वो लोग जो कंपनी में ऑलरेडी डायरेक्टर हैं और दूसरे वो लोग जो ऑलरेडी किसी और के लिए ऑल्टरनेट डायरेक्टर होल्ड कर रहे हैं। मतलब सर एक डायरेक्टर एक कंपनी में एक ही जने के लिए ऑल्टरनेट डायरेक्टर बन सकता है। सर ऑल्टरनेट डायरेक्टर क्या इंडिपेंडेंट डायरेक्टर का भी हो सकता है सर? हाँ, लेकिन उसको 149 सबसेक्शन 6 का कंप्लायंस करना पड़ेगा। सर अब जब एक बार ऑल्टरनेट डायरेक्टर अपॉइंट हो गया तो वो कितने समय, कितने समय के लिए अपना ऑफिस होल्ड करेगा? जब तक वो जो ओरिजिनल डायरेक्टर बाहर गया है वो या तो वापस नहीं आ जाता, या फिर जो ओरिजिनल डायरेक्टर बाहर गया है उसकी टेन्योर खत्म नहीं हो जाती, तब तक वो ऑफिस होल्ड करेगा, whichever is earlier. Sir original director बाहर ही था तभी उसका रिटायरमेंट बाय रोटेशन हो गया, पर उसमें कोई डिसीजन नहीं हो पाया तो मीटिंग एडजर्न हो गई, और एडजर्न मीटिंग में भी कुछ नहीं हो पाया तो उसका ऑटोमेटिक रीअपॉइंटमेंट हो गया। किसका सर? ओरिजिनल डायरेक्टर का। तो सर ऑल्टरनेट डायरेक्टर का क्या होगा? कुछ नहीं सर, ऑल्टरनेट डायरेक्टर की ऑफिस खाली हो जाएगी, he will not be automatically reappointment appointed, उसको वापस से बोर्ड को अपॉइंट करना पड़ेगा। Sir one thing that I want to clarify here, the alternate director is not a proxy of the original director. वो ओरिजिनल डायरेक्टर के बिहाफ में बैठा है, लेकिन वो खुद एक डायरेक्टर है, उसको अपॉइंट बोर्ड ऑफ डायरेक्टर करता है सर, उसको अपॉइंट ओरिजिनल डायरेक्टर नहीं करता है। Alternate director is very well a director in his own capacity, और इसमें हमारा बहुत डिस्कशन होता था सर वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग वगैरह पे, but technically it is all not valid now. सुनो सर, नॉमिनी डायरेक्टर क्या होता है? नॉमिनी डायरेक्टर वो होता है सर जो आर्टिकल्स के ऑफ एसोसिएशन में पावर अगर बोर्ड को दी जाए तो बोर्ड अपॉइंट करता है, लेकिन बोर्ड अपनी मर्जी से नहीं अपॉइंट करता sir. Board is bound either by law और बाय अग्रीमेंट, और it is instructed to do so by the central government और state government by in by virtue of the share holding. मतलब सर अगर एक गवर्नमेंट कंपनी में सेंट्रल गवर्नमेंट शेयर होल्डर है तो सेंट्रल गवर्नमेंट फोर्स कर सकता है ना, भैया हमको रिप्रेजेंट करने के लिए एक डायरेक्टर बैठाओ, तो सर उस वर्च्यू से भी अगर वो अपॉइंट होता है तो वो नॉमिनी डायरेक्टर कहलाता है। Not a very important provision from exam point of view, but definitely an important provision to understand concepts. Sir कैजुअल वैकेंसी क्या होती है sir? Casual vacancy a very important provision. अगर किसी का टेन्योर मान लो पांच साल का था, उस पांच साल के पहले कभी भी उसकी ऑफिस अगर वेकेट हो जाती है ना, it is called as casual vacancy. Casual vacancy basically means vacancy in the office of a director before the completion of his tenure for any reason. It may be death, it may be resignation, it may be removal, it may be anything, but vacancy हो जाती है। अगर ऐसी कोई कैजुअल वैकेंसी हो जाती है किसकी ऑफिस में सर? उस डायरेक्टर की ऑफिस में जो जनरल मीटिंग में अपॉइंट हुआ है। अगर उस डायरेक्टर की ऑफिस में वैकेंसी हो जाती है तो सर वो वैकेंसी बोर्ड ऑफ डायरेक्टर भेजेगा, भरेगा, लेकिन सिर्फ और सिर्फ बोर्ड मीटिंग में भरेगा, रेजोल्यूशन बाय सर्कुलेशन नहीं कर सकता सर। और जब एक बार भर भी देगा ना, it has to be subsequently approved by whom? It has to be subsequently approved by the shareholders. क्यों अप्रूवल लगेगा सर? अप्रूवल इसलिए लगेगा क्योंकि जो अभी जो डायरेक्टर को तुम अपॉइंट कर रहे हो ना, इसका टेन्योर उतना ही रहेगा जितना जो डायरेक्टर की ऑफिस में वैकेंसी हुई है उसका था। मतलब मान लो मिस्टर ए की ऑफिस में वैकेंसी हो गई, मिस्टर ए की डेथ हो गई, तो मिस्टर ए की जगह तुमने मिस्टर बी को लाके बैठा दिया। अब मिस्टर बी उस ऑफिस में तब तक रहेगा जब तक मिस्टर ए अगर जिंदा होता तो वो रहता। तो सर अगर आप इतना लंबा टेन्योर दे रहे हो तो बोर्ड ऑफ डायरेक्टर तुम कैसे दे सकते हो? तुम शेयर होल्डर से रैटिफाई करवा लो। सर बहुत पहले यहाँ पे रैटिफिकेशन का प्रोविजन नहीं हुआ करता था, अब रैटिफिकेशन मैंडेटरी है। सर सवाल बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, अगर एक मिस्टर ए अभी अपॉइंट हुआ था जनरल मीटिंग में, मिस्टर ए की ऑफिस खाली हो गई, वहां पे हमने मिस्टर बी को अपॉइंट कर दिया 161 सबसेक्शन 4 के अंडर। अब सर मिस्टर बी की ऑफिस भी सात दिन बाद खाली हो गई, तो क्या उस ऑफिस को भी बोर्ड ऑफ डायरेक्टर भर सकता है? The answer is no, because जो मिस्टर बी की ऑफिस खाली हुई है that is not the vacancy in the office of a director appointed by shareholders, that is vacancy in the office of a director who is appointed by the board, and therefore he cannot be appointed as a uh, he cannot be appointed under section 161(4). Sir bouncer जा रहे हैं, बेसिक प्रोविजन है सर, कुछ भी ऐसा नहीं है जो हमने क्लास में नहीं डिस्कस किया। सुनो, अगर क्लास में नहीं डिस्कस किया तो तुम्हें को खुद को नहीं पता होता ना। सर ये समरी टेबल में मैंने एडिशनल ऑल्टरनेट नॉमिनी और कैजुअल वैकेंसी का टेबल बना दिया है। सर इस टेबल का एक ही पर्पज है कि आप एग्जाम में कंफ्यूज नहीं होना चाहिए कि भैया क्या एडिशनल डायरेक्टर अपॉइंट करने का पावर बोर्ड को ऑर्डिनरी रेजोल्यूशन से दिया जा सकता है? नहीं सर, ऑर्डिनरी रेजोल्यूशन सिर्फ ऑल्टरनेट डायरेक्टर के अपॉइंटमेंट के लिए पावर देता है, एडिशनल डायरेक्टर का पावर नहीं दे सकता। इसलिए ये टेबल है सर, हमने सारे पॉइंट्स कवर कर लिए। अब बढ़ते हैं sir 162, not a very difficult provision. 162 ये बोलता है हर डायरेक्टर को अपॉइंट करने के लिए एक सिंगल रेजोल्यूशन पास करना, लेकिन अगर आपको एक से ज्यादा डायरेक्टर एक रेजोल्यूशन में अपॉइंट करना है तो उस रेजोल्यूशन के पहले एक रेजोल्यूशन पास करवा लो जो यूनानिमस वोट से अप्रूव होना चाहिए कि भैया हम ये सेकेंड वाला रेजोल्यूशन पास करना चाहते हैं। सर आप फिर से अलग ही लीग पे चले गए। सुनो सर, हर डायरेक्टर को अपॉइंट करने के लिए एक resolution, one director one resolution, लेकिन अगर आपको एक से ज्यादा डायरेक्टर एक रेजोल्यूशन से अपॉइंट करना है ना, तो आप उस रेजोल्यूशन को पास करने के पहले एक और रेजोल्यूशन पास करो कि हम ये सेकंड वाला रेजोल्यूशन पास करना चाहते हैं। अगर ये वाला रेजोल्यूशन यूनानिमसली अप्रूव हो गया तो आप फिर एक रेजोल्यूशन से एक से ज्यादा डायरेक्टर अपॉइंट कर सकते हो। सर इससे, इसमें भी अगर नहीं समझा तो आपको टीचर बदलने की जरूरत है। सर 163, 163 क्या है sir? Option to adopt, option to adopt principle of proportionate representation. Sir अगर आप इसमें घुसो तो बहुत कॉम्प्लिकेटेड है, लेकिन हमारे एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से बिल्कुल भी कॉम्प्लिकेटेड नहीं है। क्या होता है सर, ऑर्डिनरी रेजोल्यूशन पास करना होता है जनरल मीटिंग में अगर किसी को डायरेक्टर अपॉइंट करना है तो। ऑर्डिनरी रेजोल्यूशन सर तो वो पास कर देगा जिसके पास ज्यादा शेयर्स हैं, लेकिन सर जो छोटे छोटे शेयर होल्डर्स हैं उनका क्या? तो लॉ ने बोला हम एक दूसरा प्रोविजन बनाते हैं प्रोपोर्शनेट रिप्रेजेंटेशन का। अभी जो सर हमारे इंडिया में राज्यसभा वगैरह का इलेक्शन होता है, ये सब प्रोपोर्शनेट रिप्रेजेंटेशन से होता है। अगर आपको पॉलिटिकल साइंस वगैरह में इंटरेस्ट है तो जानने लायक कॉन्सेप्ट है, but exam point of view से नहीं है। हम्म, सुनो सर, वो कहता है कि एक्ट सर 167, 163 हैज अ ओवरराइडिंग प्रोविजन। वो कहता है एक्ट में कहीं भी कुछ लिखा हो, notwithstanding anything contained in any other provision of this act, articles में हम ये लिख सकते हैं कि भैया जो कंपनी के कम से कम 2/3 डायरेक्टर है ना, वो प्रोपोर्शनल रिप्रेजेंटेशन से अपॉइंट होंगे। सर दो तरह के प्रोपोर्शनल रिप्रेजेंटेशन लिख सकते हैं हम, पहला या तो सिंगल ट्रांसफरेबल वोट का या फिर सिस्टम ऑफ क्यूमुलेटिव वोटिंग का। यहाँ पे जो डायरेक्टर अपॉइंट होगा ना सर, वो 3 साल के लिए अपॉइंट होगा, और सर यहाँ पे जो डायरेक्टर अपॉइंट होगा ना उसको हम जाके आगे रिमूव भी नहीं कर सकते अंडर सेक्शन 169। Sir 164, a very important section, 164 talks about disqualification of director. Sir तीन सबसेक्शन में बांटा है 164 को, मेरी बात सुनो, आंख बंद करके सुनना ही सुनो, लेकिन एक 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 वर्ड याद होना चाहिए। 164 is divided into 3 subsection. Subsection 1, director अगर ये 9 में से कहीं भी कंडीशन में फॉल करता है, he is disqualified to become a director. Sir who is disqualified to become a director? मेरे को एक पॉइंट याद आया, सॉरी मेरे को वापस जाने दो। सेक्शन 149 सबसेक्शन 6 पे हमने पढ़ा इंडिपेंडेंट डायरेक्टर क्राइटेरिया क्या होता है। उसमें सबसे पहला लाइन में हर बार आपको बताना भूल जाता हूँ, इंडिपेंडेंट डायरेक्टर 3 लोग कभी भी नहीं हो सकते, एक मैनेजिंग डायरेक्टर, एक होल टाइम डायरेक्टर और एक नॉमिनी डायरेक्टर। तो इंडिपेंडेंट डायरेक्टर का लाइन ही स्टार्ट होता है, independent director can be a director other than managing director, whole time director, nominee director. Sir ये मैं भूल गया था, वापस आ जाओ 164 पे। सबसेक्शन 1 क्या कहता है सर? सर 164 सबसेक्शन 1 ये कहता है कि भैया अगर इन 9 में से कोई भी कंडीशन आप सेटिस्फाई करोगे तो हम आपको 9 में से कोई भी कंडीशन में आप फॉल कर जाओगे ना, हम आपको डिस्क्वालीफाई कर देंगे। सर आईआईएम से कॉल आकर के ऑफर दिया उन्होंने 155, 188, 152, 165 का। सर ऐसे याद नहीं होने वाला। पॉइंट्स क्या है? पहला, आप you should not be a person of unsound mind. Sir unsound mind मतलब क्या? रोड में चलते किसी ने मेरे को ये पागल बोल दिया तो मैं डिस्क्वालीफाई हो गया? नहीं भैया, you should be declared to be of unsound mind by a competent court. सिर्फ कोर्ट भी नहीं लिखा sir, competent court. Second, you should not be, you should not be an undischarged insolvent. Third, an application for application to be adjudicated as insolvent is pending before some court, you will be disqualified. Fourth, if you have been con- convicted of an offense involving moral turpitude and otherwise and sentenced to imprisonment for a period of 6 months or more and 5 years have not lapsed from the expiry of such sentence. जिस दिन आपका जेल का पीरियड खत्म हुआ उससे 5 साल अगर खत्म नहीं हुआ है आप डिस्क्वालीफाइड हो सर। अगर सर मैं जाके अपील कर देता हूं तो कोई फर्क नहीं पड़ता भाई, आप डिस्क्वालीफाइड हो। और इतना नहीं, अगर 7 साल से ज्यादा की जेल हो जाती है ना, 7 साल या 7 साल से ज्यादा की, तो 5 साल के लिए नहीं भैया, फिर फॉर एवर डिस्क्वालीफाइड है।
उसके बाद सर अगर आपके अगेंस्ट किसी ऑर्डर, किसी ने ऑर्डर पास किया है, किसी भी कोर्ट ने या ट्राइब्यूनल ने ऑर्डर पास किया है that you are disqualified and such order is in force. उसके बाद सर अगर आपने कोई कॉल नहीं उठाया, किसी ने फोन किया था, आपके दोस्त ने संडे को कॉल किया था, आपने फोन नहीं उठाया तो आप डिस्क्वालीफाई हो जाते हो। हाँ बोल रहे एक जना, वाह वाह सर। कॉल, अगर आपको किसी कंपनी का कॉल का पेमेंट करना था और आपने call in respect of any shares held of the company, अगर आप किसी का कॉल पेमेंट नहीं करते हो, कब तक नहीं पेमेंट करते सर, जो लास्ट डेट फिक्स था पेमेंट के कॉल्स का उसके छह महीने तक भी अगर आप नहीं करते हो आप डिस्क्वालीफाइड हो सर। या फिर अगर आप किसी 188 के ऑफेंस में कन्विक्ट हुए हो पिछले पांच साल में कभी भी, या फिर सर अगर आप 153 सबसेक्शन 3 जो डिन का होता है उसका आपने कंप्लाइंस नहीं किया, या फिर आपने 165 सबसेक्शन 1 जो मैक्सिमम नंबर ऑफ डायरेक्टरशिप का होता है उसका कंप्लाइंस नहीं किया, आप डिस्क्वालीफाइड हो sir. I I M call off और 152, 165, 188। सर याद हुआ सर, एग्जाम में ऐसा क्वेश्चन नहीं आने वाला कि भाई 9 पॉइंट बता डिस्क्वालिफिकेशन के, ये बस इसलिए है ताकि आपको अगर कुछ कॉन्सेप्ट्स 164 और 167 के मैच करके पूछ लिए जाए तो आपका दिमाग चले कि भाई क्या कहना चाह रहे हैं। सर एक और पॉइंट भी है, अगर कहीं भी आप कन्विक्ट हुए हो, वहां पे आपने जाके हायर कोर्ट में अपील फाइल की है, that will not, that will not stop your disqualification, you will still be disqualified. ये था sir subsection 1। Subsection 2, very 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 important. A person who is a director of a company shall be disqualified from being reappointed in that same company or appointed in a new company for a period of 5 years if such defaulting company has done any of the two things. One, it has failed to file its financial statement under section 137 and annual return under section 92 for a period of 5 consecutive year, three consecutive years, three consecutive years. Sir तीन क्यों बोल रहा हूं पता है, 5 साल तक अगर आप ये फाइल नहीं करोगे ना आपकी कंपनी का वाइंडिंग अप हो सकता है, इसलिए सर 3 साल तक अगर फाइल नहीं करोगे आपके डायरेक्टर्स को पहले डिस्क्वालीफाई करेंगे। सेकंड पॉइंट सर, अगर आपकी कंपनी जो डिफॉल्टिंग कंपनी है उस कंपनी ने या तो डिपॉजिट्स रीपे नहीं किए या फिर डिबेंचर्स रिडीम नहीं किए या फिर डिविडेंड जो डिक्लेयर कर दिया उसको पे नहीं किया है, कब तक सर, जिस दिन ड्यू था उसके 1 साल के अंदर अंदर भी पे नहीं किया है, तो सर आपके जो डायरेक्टर्स हैं वो डिस्क्वालीफाई हो जाएंगे for a period of 5 years. 5 साल तक कोई बात नहीं करना, आप उस कंपनी में रीअपॉइंट नहीं हो सकते और किसी भी नई कंपनी में अपॉइंट नहीं हो सकते। पर सर सॉरी वो फाइनेंशियल स्टेटमेंट फाइल करना भूल गए थे, अब भी कर देते हैं सर फटाफट, जिस दिन डिस्क्वालिफिकेशन हुआ ना उसके अगले दिन 5 साल का फाइल कर दिया सर। लॉ ने बोला नहीं, एक बार डिस्क्वालिफिकेशन अट्रैक्ट हो गया 5 साल तक भूल जाना, अगर भी आपने जो आपका डिफॉल्ट था उसको ठीक कर दिया तो भी कोई फर्क नहीं पड़ता, you will be, you will not be not disqualified. Now sir मान लो एक कंपनी ए लिमिटेड है जिसने डिफॉल्ट किया, 3 साल फाइनेंशियल स्टेटमेंट फाइल नहीं किया। अच्छा एक बात बताओ, financial statement and annual return है या फाइनेंशियल स्टेटमेंट और एनुअल रिटर्न है? सर फाइनेंशियल स्टेटमेंट एंड नहीं है, या तो फाइनेंशियल स्टेटमेंट फाइल नहीं किया या एनुअल रिटर्न फाइल नहीं किया, जरूरी नहीं है कि दोनों नहीं फाइल किया हो। अगर आपने एनुअल रिटर्न भी 3 साल के लिए नहीं फाइल किया ना, आप डिफॉल्टिंग कंपनी हो जाओगे सर। सर मान लो ए लिमिटेड ने 3 साल तक एनुअल रिटर्न फाइल नहीं किया, उसके सारे डायरेक्टर्स डिस्क्वालीफाई हो गए सर।
अब सर ए लिमिटेड ने फाइल तो किया नहीं है, हमने मिस्टर शुभम को ए लिमिटेड में डायरेक्टर बनाया ताकि वो जाके कंपनी को थोड़ा संभाले, पर सर जैसे ही उसको डायरेक्टर अपॉइंट किया वो खुद भी तो डिस्क्वालीफाइड हो गया, क्योंकि वो तो फॉल कर गया प्रोविजन ने। तो लॉ ने बोला भैया छह महीने तक हम तेरा साथ देंगे, जब भी एक नया डायरेक्टर अपॉइंट होता है डिफॉल्टिंग कंपनी में, he will not be disqualified for six months from the date of his appointment. Sir एक चीज ध्यान रखने लायक है, आपने अगर डिपॉजिट, डिबेंचर या डिविडेंड में डिफॉल्ट किया, अगर आपने किसी फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन का या बैंक का लोन रीपेमेंट में डिफॉल्ट किया, पांच साल तक भी नहीं भरा ना, तो भी सर आप डिस्क्वालीफाई नहीं होते हो। ठीक है सर, जो भी डायरेक्टर अगर वो डिस्क्वालीफाई हो जाता है 164 सबसेक्शन 2 के अंडर, तो वो DIR 8 file करके कंपनी को बताएगा, और जब कंपनी 164(2 का डिफॉल्ट कर देती है ना, वो रजिस्ट्रार को DIR 9 file करके 30 दिन के अंदर अंदर बताएगी। नहीं तो सर डायरेक्ट रजिस्ट्रार थोड़ी चेक करता बैठता है किसका 3 साल तक फाइल नहीं हुआ है, करता भी होगा। अब सर 164 उतना ही था, डिस्क्वालिफिकेशन वेरी इंपॉर्टेंट प्रोविजन। 165 क्या है, मैक्सिमम नंबर ऑफ डायरेक्टरशिप। एक कंपनी में कितने डायरेक्टर्स हो सकते हैं सर? लॉ ने बोला हम बताएंगे कितने डायरेक्टर्स, तुम एक कंपनी में कितने डायरेक्टर्स नहीं सर, वो 149 में हो गया। तुम कितने कंपनीज में डायरेक्टर हो सकते हो एक साथ? लॉ ने बोला भाई कोई भी हालत में किसी भी तरह का डायरेक्टरशिप इंक्लूड कर ले तो 20 कंपनी से ज्यादा डायरेक्टरशिप कहीं नहीं होल्ड कर सकता। और अगर पब्लिक कंपनी की बात करूं ना तो तू तू 10 से ज्यादा होल्ड नहीं कर सकता। और जब पब्लिक कंपनी की बात करूंगा ना तो वो प्राइवेट कंपनीज भी जो पब्लिक कंपनी के होल्डिंग या सब्सिडरी है उनको भी पब्लिक मान लिया जाएगा, भले वो प्राइवेट कंपनीज प्राइवेट हैं अपने आर्टिकल्स में अच्छे से उन्होंने प्राइवेट लिखा है, लेकिन फिर भी अगर वो किसी पब्लिक कंपनी के होल्डिंग या सब्सिडरी है ना तो उनको भी पब्लिक कंपनी मान ली जाएगी और वो 10 से ज्यादा पब्लिक कंपनी में तुम फिर डायरेक्टर नहीं हो सकते। Sir what did I say you? There is a limit of 20 companies, there is a limit of 10 companies. For reckoning the limit of 20 companies, dormant company will not be included. Dormant company will not be included. For but for reckoning the limit of 10 companies, private companies who are holding or subsidiary of public company will be included. But sir, ये जो 10 की लिमिट है ना, इसमें इन्होंने डॉर्मेंट कंपनी कहीं एक्सक्लूड नहीं की। तो अगर आप एक पब्लिक डॉर्मेंट कंपनी में डायरेक्टर हो, मेरे साथ सोचो, अगर आप एक पब्लिक डॉर्मेंट कंपनी में डायरेक्टर हो तो आप 20 की लिमिट में तो इंक्लूड नहीं होगे, लेकिन 10 की लिमिट में इंक्लूड हो जाओगे। मतलब अगर मैं आपको पूछूं कि आप 100 प्राइवेट डॉर्मेंट कंपनी में डायरेक्टर हो सकते हो, आप बिल्कुल हो सकते हो, पर क्या आप सौ पब्लिक डॉर्मेंट कंपनी में डायरेक्टर हो सकते हो? नहीं। Sir this is not a very you know tricky interpretation, this is just a loophole, this is just a lacuna in law, it will get rectified sometime. I don't think there is a relevance, मतलब इतना कोई प्रैक्टिकल रेलेवेंस नहीं है। सर इंपॉर्टेंट ये है कि अगर एक कंपनी चाहे ना, एक कंपनी के शेयर होल्डर्स चाहे ना, तो वो बोल सकते हैं भाई अपन की कंपनी में जो डायरेक्टर रहेंगे ना वो 15 से ज्यादा डायरेक्टरशिप कहीं होल्ड नहीं करेंगे। मतलब if the shareholders want they can specify a lesser number of companies in which you can be director, but sir एक दो डायरेक्टर के बोलने से नहीं होता, स्पेशल रेजोल्यूशन पास करना पड़ेगा। पर सर अगर हमने 20 की लिमिट और 10 की लिमिट बोली, उसके बावजूद भी अगर आप ज्यादा कंपनीज में डायरेक्टरशिप होल्ड करते हो तो आपको पेनल्टी भरनी पड़ेगी 2000 रुपए पर डे की, और कि जो पर डे की पेनल्टी है ये मैक्सिमम 2 लाख की है। सर ये अमेंडमेंट है।
ये अमेंडमेंट है। अगर आपके स्टडी मॉड्यूल में कुछ पुराना लिखा है तो उसको हटा दो, ये नवंबर 21 के लिए भी एप्लीकेबल अमेंडमेंट है। सर 156 क्या है sir? Duties of directors. Directors का क्या काम रहेगा? बहुत बेसिक काम है कि वो आर्टिकल ऑफ एसोसिएशन के हिसाब से काम करेगा, गुड फेथ में काम करेगा, कंपनी के ऑब्जेक्ट्स को प्रमोट करेगा, अपना सारा duties due and reasonable care के साथ निभाएगा, वो किसी भी तरह के कॉन्फ्लिक्ट ऑफ इंटरेस्ट में इन्वॉल्व नहीं होगा, किसी भी तरह का अनड्यू एडवांटेज गेन करने की कोशिश नहीं करेगा, और सबसे important, he will not try to assign his office to someone else. ऐसा नहीं कि भैया मैं एक कंपनी में फॉर लाइफ डायरेक्टर हूं, मैं अपने अपने विल में लिख के जाऊंगा कि मेरा बेटा मेरी मौत के बाद उस कंपनी में डायरेक्टर बन जाएगा। बेटा जब तेरी मौत हो जाएगी ना, तेरा 167 के अंडर वैकेंसी हो जाएगा, तो अगर वैकेंसी हो जाएँगी ना तो सॉरी 161 सबसेक्शन 4 के अंडर कैजुअल वैकेंसी हो जाएगा, अगर कैजुअल वैकेंसी हो जाएँगी तो तुम्हारी ऑफिस बची ही नहीं असाइन करने के लिए, कैसे असाइन करोगे? Such assignment will be void. Sir अगर डायरेक्टर अपनी ड्यूटीज के हिसाब से काम नहीं करता, अगर ही contravenes any of his duty, he shall be liable to a penalty which shall be a minimum of 1 lakh rupees which may extend up to 5 lakh rupees. Sir 167 a very important provision to be read with 164. 167 क्या कहता है सर? ऑफिस डायरेक्टर कब कब छुट्टी पे जा सकते हैं, है ना? नहीं सर, 167 कहता है कि डायरेक्टर्स की परमानेंट छुट्टी कब हो जाएगी, when will a director have to vacate his office. हम आपको हम आपको आठ कंडीशन बताएँगे। सबसे पहला, अगर आप 164 में डिस्क्वालीफाइड हो तो आप अपना ऑफिस वेकेट कर देना, लेकिन अगर आप 164 सबसेक्शन 2 में डिस्क्वालीफाइड हो तो जो डिफॉल्टिंग कंपनी है ना, जिसने फाइनेंशियल स्टेटमेंट नहीं भरा, एनुअल रिटर्न नहीं भरा, या फिर डिपॉजिट डिबेंचर डिविडेंड रिडीम नहीं किए, जो डिफॉल्टिंग कंपनी है ना वहां पे आप कंटिन्यू करना। उसके अलावा जितने भी कंपनीज है ना वहां पे आपकी ऑफिस वेकेट हो जाएगी। You will continue to be a director in the defaulting company. क्यों सर? क्योंकि अगर आप डिफॉल्टिंग कंपनी में सारे डायरेक्टर्स को वेकेट कर दोगे, सारे की सारी बोर्ड ऑफ डायरेक्टर ही खाली हो जाएगी। तो सर लॉ ने बोला 164 में डिस्क्वालीफाइड हो तो ऑफिस वेकेट कर देना, लेकिन अगर 164 सबसेक्शन 2 में डिस्क्वालीफाइड हो रहे हो तो डिफॉल्टिंग कंपनी को छोड़ के बाकी हर जगह वेकेट कर देना। सेकेंड पॉइंट सर, अगर आप बोर्ड मीटिंग से छुट्टी लेते हो, if you are absent from the board meeting for a period of 12 months, sir 12 महीना लिखा है, 12 मीटिंग नहीं लिखा है, 12 महीना तक अगर गायब हो विथ और without leave of absence sir. Third, अगर आपने 184 का किसी भी तरह का कॉन्ट्रावेंशन किया है, 184 क्या है सर, आपको अपना इंटरेस्ट डिस्क्लोज करना पड़ता है और आप मीटिंग्स में पार्टिसिपेट नहीं कर सकते अगर आप किसी कॉन्ट्रैक्ट या अरेंजमेंट में इंटरेस्टेड हो तो। तो सर अगर आपने डिस्क्लोजर नहीं किया है या फिर अगर आप डिस्क्लोज करके भी पार्टिसिपेट कर लेते हो तो 184 का कॉन्ट्रावेंशन होता है सर। ये थर्ड और फोर्थ पॉइंट है। अगर आपने कॉन्ट्रावेंशन किया 184 का तो बात बात नहीं करेंगे सर, सीधा आपका ऑफिस वेकेट हो जाएगा। आगे आप देख लो, ठीक है। फिफ्थ पॉइंट ये है सर, अगर आप कन्विक्ट हुए हो किसी कोर्ट में या किसी ट्राइब्यूनल में for an offence involving moral turpitude and otherwise and you are sentenced for to an imprisonment for a period of more than 6 months. और सिक्स पॉइंट ये है सर, अगर आप डिस्क्वालीफाई हो गए because of an order of court और ट्राइब्यूनल।
सर ये पॉइंट तो 164 में भी कवर्ड था और 164 तो हमने पहला ही पॉइंट बोल दिया, तो फिफ्थ और सिक्स्थ पॉइंट क्यों है वो मैं आपको बताऊंगा। सेवेंथ पॉइंट ये है सर, अगर आपको इस एक्ट की किसी भी प्रोविजन के अंदर अगर निकाल दिया गया है आपकी ऑफिस वेकेट हो जाएगी। और सर अगर आप अपनी ऑफिस होल्ड ही कर रहे थे क्योंकि आप किसी और कंपनी में डायरेक्टर या एम्प्लॉय थे और अब आप उस डायरेक्ट कंपनी में डायरेक्टर या एम्प्लॉय नहीं हो, तो ये ऑफिस होल्ड करके क्या करोगे? जैसे कि अगर आपको पता होगा ऑडिट में हम पढ़ते हैं कि अगर आपकी कोई मटीरियल सब्सिडरी है तो आपको अपने एक बंदे को उस कंपनी में बोर्ड ऑफ डायरेक्टर बैठा, उस कंपनी में एज ए डायरेक्टर बैठाना पड़ता है। अब सर वो जो बंदा है वो आपकी खुद की कंपनी में ही एम्प्लॉय या डायरेक्टर नहीं रहा तो वो आपकी सब्सिडरी में बोर्ड ऑफ डायरेक्टर में बैठ के क्या करेगा, तो उसको निकलना पड़ेगा। 167 में ऑटोमेटिक वैकेंसी हो जाती है। सर अब ये जो फिफ्थ और सिक्स्थ पॉइंट था ना, convicted by court and disqualified by on order of court और ट्राइब्यूनल, ये अलग से इसलिए दिया गया है क्योंकि सर वेकेशन में यहाँ पे इन्होंने थोड़ा सा एक कैच डाला है। इन्होंने बोला भैया अगर तेरे अगेंस्ट कोई ऑर्डर पास हो जाता है ना, तेरी ऑफिस तुरंत के तुरंत वेकेट नहीं होगी, हम तेरे को 30 दिन का टाइम देंगे, तू जाके अपील फाइल कर। अगर तू अपील फाइल करता है ना तो जब तक तेरा अपील डिस्पोज ऑफ नहीं होता उसके बाद भी हम तेरे को 7 दिन का टाइम देंगे, तो तेरी ऑफिस तब तक भी खाली नहीं होगी। उस 7 दिन में भी अगर जाके तू अपील फाइल कर लेता है ना, तो जब तक तेरी फाइनल अपील डिस्पोज ऑफ नहीं होती तब तक तेरी ऑफिस वेकेट नहीं होगी। Why so sir? Because there is a difference between disqualification and vacation. Disqualification is fine because लोगों डायरेक्टर्स की कमी नहीं है, हम क्यों ऐसे लोग को डायरेक्टर उठाएं जो कहीं ना कहीं कन्विक्टेड है, अपील वपील फाइल करेगा जाने दो, लेकिन सर वेकेशन मजाक नहीं होता। एक डायरेक्टर के अगेंस्ट कोई फ्रॉड किसी ने केस कर दिया सर और ट्राइब्यूनल से गलती होती है, मान ले ट्राइब्यूनल ने बोल दिया कि भैया तुम 8 महीने के लिए जेल जा रहे हो, अब सर उस गलत ऑर्डर की वजह से उसको अपने 20-20 कंपनी से ऑफिस वेकेट करवाना मजाक नहीं होता, इसलिए हम आपको टाइम देंगे। कितने अपील्स फाइल कर सकते हो सर? 2। पहला अपील फाइल करोगे उसके डिस्पोज ऑफ होने तक के बाद भी 30 दिन का टाइम देंगे, 7 दिन का टाइम देंगे, और जो 7 दिन के अंदर एक और अपील फाइल करोगे उसके डिस्पोजल पे आपको ऑफिस वेकेट करनी पड़ेगी अगर रिजल्ट आपके फेवर में नहीं आया तो। सर अगर आपकी ऑफिस वेकेट हो गई उसके बाद भी अगर आप अपना डायरेक्टरशिप अपनी ऑफिस कंटिन्यू कर रहे हो तो आपको पेनल्टी लगेगी 1 लाख रुपए से 5 लाख रुपए के बीच में। अगर एक कंपनी में सारे के सारे बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स की ऑफिस वेकेट हो जाती है तो सर जो कंपनी का प्रमोटर है वो टेक ओवर करेगा। अगर कंपनी का प्रमोटर भी जिंदा नहीं है या अवेलेबल नहीं है तो सेंट्रल गवर्नमेंट टेक ओवर करेगी सर, वो अपने बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स बोर्ड में डायरेक्टर्स बैठाएगी। सर 164 का सबसेक्शन 3 हमने नहीं रिवाइज किया और 167 का लास्ट पॉइंट भी वही है कि अगर एक प्राइवेट कंपनी का आर्टिकल चाहे, प्राइवेट कंपनी का article sir, article of association, अगर प्राइवेट कंपनी का आर्टिकल ऑफ एसोसिएशन चाहे तो वो एडिशनल ग्राउंड फॉर डिस्क्वालिफिकेशन और एडिशनल ग्राउंड फॉर वेकेशन बता सकता है। सर पब्लिक कंपनी में ये नहीं हो सकता, सिर्फ और सिर्फ प्राइवेट कंपनी में ये हो सकता है कि अगर प्राइवेट कंपनी के आर्टिकल्स चाहें तो एडिशनल ग्राउंड बता सकते हैं। सर 167 में जो वेकेशन होती है ना, उसमें कोई अपॉर्चुनिटी ऑफ बीइंग हर्ड नहीं दिया जाता है, बस जिस दिन एक कंडीशन मीट हुई आपकी ऑफिस वेकेट हो गई, ठीक है। किसी भी तरह का बोर्ड रेजोल्यूशन, किसी भी तरह का अपॉर्चुनिटी ऑफ बीइंग हर्ड नहीं दिया जाता है। सर एक बोर्ड ऑफ डायरेक्टर ने कॉल का पेमेंट, एक, एक डायरेक्टर ने कॉल का पेमेंट नहीं किया, वो डिस्क्वालीफाई हो गया 164 के अंडर, इसलिए उसकी ऑफिस 167 के अंडर वेकेट हो गई। वो आकर के बोर्ड ऑफ डायरेक्टर से रिक्वेस्ट किया कि भाई कॉल तो पेमेंट नहीं किया, अभी कर देता हूँ, क्या बड़ी बात होगी, माफ कर दे, वेकेट मत कर। बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स के पास कोई राइट नहीं है sir. Board of directors can not waive off any grounds of vacation, it is by automatic, by automatic route, route vacation हो जाता है। सर 168 एंड 169 the last two important provision of this chapter. 168 क्या कहता है सर? किसी डायरेक्टर को रेजिग्नेशन करना है तो वो रेजिग्नेशन कर सकता है। कैसे रेजिग्नेशन करेगा सर? जब भी उसको रेजिग्नेशन करना है एक नोटिस देगा कंपनी को। नोटिस कौन से फॉर्म में देगा सर? नोटिस फॉर्म डीआईआर 12 में डीआईआर 11 में देगा सर। सर सर डीआईआर 11 में फॉर्म देगा कंपनी को कि भैया हम नहीं, सॉरी सॉरी डीआईआर 11 वगैरह कुछ नहीं, वो तुम भी बोलना चाह रहे हो लेकिन म्यूट पे हो, नहीं बोल पा रहे हो। सुनो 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 सर, अगर एक डायरेक्टर को रिजाइन करना है तो वो नहीं बोलना चाह रहे थे, मतलब तुमको समझा भी नहीं मैंने गलत बोला, कोई बात नहीं। सुनो सर, अगर एक पर्सन को रिजाइन करना है तो वो कंपनी को जाकर के नोटिस देगा लिख के, भैया मेरे को रिजाइन करना है और मेरा लास्ट डेट फलाना ढमकाना है। जैसे ही कंपनी को वो नोटिस, रेजिग्नेशन नोटिस मिलेगी, कंपनी चार चीजें करेगी। सबसे पहले वो नोट डाउन करेगी कि भैया किसी डायरेक्टर ने रिजाइन कर दिया है। सेकंड सर, कंपनी उसको अपने वेबसाइट पे डालेगी कि भैया हमारे फलाना डायरेक्टर ने रिजाइन कर दिया है। थर्ड, कंपनी उसको डीआईआर 12 के फॉर्म में भर के आरओसी को भी भेजेगी 30 डेज के अंदर अंदर। जिस दिन उसको रेजिग्नेशन मिला उसके 30 डेज के अंदर अंदर आरओसी को भी भेजेगी। सर जिस फॉर्म से अपॉइंट हुआ था 152 सबसेक्शन 5 में, उसी फॉर्म में तुम उसका रेजिग्नेशन भी भेजोगे आरओसी को DIR 12 within 30 days of receipt of resignation. और सर इतना ही नहीं सर, आप जो कंपनी का बोर्ड रिपोर्ट बनाओगे ना उसमें भी आपको बताना पड़ेगा कि भैया हमारे डायरेक्टर ने रिजाइन कर दिया और क्यों रिजाइन कर दिया। सर एक डायरेक्टर का रेजिग्नेशन बहुत बड़ा सिग्नल होता है अगर कंपनी में फ्रॉड हो रहा होता है तो। और कभी-कभी पर्सनल रीजन से भी रेजिग्नेशन हो सकते हैं, जरूरी नहीं है कि फ्रॉड हो, लेकिन दो ही रीजन हो सकता है, या तो पर्सनल या फिर फ्रॉड। ठीक है सर, डीआईआर 12 में कंपनी को सामने भेजना पड़ेगा। पर सर मान लो कंपनी ना जो डायरेक्टर के रेजिग्नेशन का ओरिजिनल रीजन था वो सामने किसी को बता ही नहीं रही है, ना वेबसाइट में डाला, ना बोर्ड रिपोर्ट में डाला, ना आरओसी को बताया, तो सर डायरेक्टर क्या करेगा, डीआईआर 12 लिखे, डीआईआर 11 करके एक फॉर्म है वो भरेगा और आरओसी को भेज देगा 30 दिन के अंदर अंदर कि आरओसी मेरा जो रेजिग्नेशन है ना उसका असली कारण ये है कि ये लोग फ्रॉड कर रहे हैं, ये लोग आपको बता नहीं रहे हैं। डीआईआर 11 में भेज देगा सर। पर सर अगर एक जो डीआईआर 11 होता है ना उसमें आपको खुद को साइन करना पड़ता है। अगर एक फॉरेन डायरेक्टर है ना, वो फॉरेन डायरेक्टर को इन्होंने राइट दिया कि भैया तू अपने बिहाफ में किसी कॉस्ट अकाउंटेंट, कंपनी सेक्रेटरी या फिर चार्टर्ड अकाउंटेंट को अपॉइंट कर सकता है जो साइन कर दे, लेकिन तभी कर सकता है अगर डीआईआर 12 कंपनी ने आरओसी को भेजा है तो। अगर कंपनी ने आरओसी को डीआईआर 12 नहीं भेजा है तो तू नहीं कर सकता। सर अब सवाल ये है कि जब रेजिग्नेशन नोटिस आया ना, बोर्ड ने बोला भाई हम एक्सेप्ट ही नहीं करेंगे रेजिग्नेशन। लॉ कहता है रेजिग्नेशन बोर्ड को एक्सेप्ट करने की कोई जरूरत नहीं है। The resignation will be effective from the date of receipt of resignation by the board और the date mentioned in the notice whichever is later. जिस दिन मिला या जो डेट लिखा था which ever is later, उस डेट पे रेजिग्नेशन हो जाएगा। सर सर पर डायरेक्टर के रिजाइन करने से उसके जो गलतियां उसने कंपनी में की उससे नहीं बचता है। वो जिस दिन रिजाइन किया उसके पहले तक के जितने भी ऑफेंसेस थे वो सारे डायरेक्टर के नाम हैं, वो नाम पे हैं और डायरेक्टर को भुगतना पड़ेगा। सर अगर सारे के सारे डायरेक्टर्स एक साथ रिजाइन कर देते हैं ना, तो सर प्रमोटर या फिर प्रमोटर के एब्सेंस में सेंट्रल गवर्नमेंट टेक ओवर कर लेता है। सर 169 क्या डायरेक्टर को धक्के मार के निकाल सकते हैं? सर अगर 160 में शेयर होल्डर अपॉइंट कर सकता है ना, तो 169 में शेयर होल्डर धक्का भी मार के निकाल सकता है। सर शेयर होल्डर कब निकालेगा? सर जब भी अगर किसी शेयर होल्डर को लगा कि भैया मेरे को डायरेक्टर को निकालना है ना, तो वो एक नोटिस भेजेगा कंपनी को। इस केस में जो नोटिस जाता है ना सर, वो स्पेशल नोटिस होता है। स्पेशल नोटिस मतलब क्या? स्पेशल नोटिस मतलब ये नहीं है स्पेशल वड़ा पाव जैसे स्पेशल नोटिस, प्रॉपर लॉ में डिफाइंड है sir special notice. Special notice is defined under section 115 which states that the notice has to be sent at least 14 days before the general meeting and it has to be sent at least by that many shareholders who hold who hold 1% of the voting power और a paid up share capital of rupees 5 lakh of और rupees 5 lakh rupees। दोनों में से कोई भी एक कंडीशन मीट होना चाहिए सर। एक स्पेशल नोटिस शेयर होल्डर्स भेजेगा कंपनी को 14 दिन के पहले। जैसे ही वो कंपनी को नोटिस मिलेगी ना, कंपनी उस नोटिस को भेज देगा उस कंसर्न डायरेक्टर को। मान लो हम मिस्टर गगन को निकालने वाले हैं, तो कंपनी मिस्टर गगन को भेज देगी, गगन तेरे खिलाफ आ गया है और तेरे को अभी निकलना पड़ेगा। तो मिस्टर गगन बोलेगा नहीं यार ऐसे कैसे, जो शेयर होल्डर बोल रहा है वो गलत है मेरे खिलाफ, ऐसा मैं मैं कुछ बोलना चाहता हूँ। तो लॉ उसको दो तरह का राइट देता है, या तो तुम रिटन रिप्रेजेंटेशन कर लो, मतलब तुम लिख के दे दो कि भैया क्यों मेरे को नहीं निकालना चाहिए, और जो लिखा हुआ डायरेक्टर देगा ना वो कंपनी का काम होगा सारे शेयर होल्डर्स को भेज देना। और उसके साथ साथ डायरेक्टर के पास ये भी पावर है कि वो ओरल रिप्रेजेंटेशन करे, मतलब वो जनरल मीटिंग में खड़ा होकर के समझाएगा कि भाई मेरे को क्यों मत निकालो। सर जैसे ही डायरेक्टर रिटर्न रिप्रेजेंटेशन देगा, कंपनी का काम होगा उसको शेयर होल्डर्स को भेजना। पर मान लो सर कंपनी शेयर होल्डर्स को नहीं भेज पाई, क्यों? क्योंकि रिटर्न रिप्रेजेंटेशन बहुत लेट आया, तब तक नोटिस चला गया था, बहुत खर्चा हो जाता। तो सर वो जो रिटर्न रिप्रेजेंटेशन है that shall be read out at the meeting. जो जनरल मीटिंग होगी वहां पे रिटर्न रिप्रेजेंटेशन पढ़ के सुनाया जाएगा शेयर होल्डर्स को। और sir written representation read out करना मतलब ये नहीं कि उसका ओरल रिप्रेजेंटेशन का राइट चला गया, वो अभी भी खड़े होकर के समझाएगा कि भाई मेरे को क्यों नहीं निकालना चाहिए। लेकिन सर मान लो वो इंसान ही नालायक था, मतलब मान लो हम गगन को नहीं निकाल रहे, मिस्टर ए को निकाल रहे, और मान लो इंसान ही नालायक था, और सर वो ना जब उसको स्टेज में खड़ा किया ना तो वो कुछ गलत गलत शलत बोलने लगेगा, ऐसा हमको डर है। तो सर कंपनी या फिर किसी भी तरह का अग्रीव्ड पर्सन जाके एप्लीकेशन दे सकता है ट्राइब्यूनल को कि भाई ये जो रिटन रिप्रेजेंटेशन या ओरल रिप्रेजेंटेशन का राइट है ना, इसको he is using it to secure needless publicity or for defamatory matters. In such case the tribunal will pass an order कि तू डब्ल्यू आर नहीं कर सकता रिटन रिप्रेजेंटेशन, तू ओरल रिप्रेजेंटेशन भी नहीं कर सकता, और साथ में ये जो एप्लीकेशन का खर्चा हुआ है ना उसका कॉस्ट भी तू बेयर करेगा। ये कौन कहता है सर? कौन कहता है ये? ये कहता है सर जो आपका ट्राइब्यूनल है वो कहेगा। सर अब जो एप्लीकेशन, अब जब सर जो डायरेक्टर जिसको आप निकाल दिए उसकी ऑफिस में वैकेंसी हुई, तो वो ऑफिस में वैकेंसी जो है ना सर, वो जो नोटिस आया था ना स्पेशल नोटिस, उसी में आप लिख सकते हो कि भैया किसी और को अपॉइंट करना है, या कि फिर अगर नहीं अपॉइंट करोगे ना तो कैजुअल वैकेंसी हो जाएगी सर, क्योंकि कैजुअल वैकेंसी रिमूवल पे भी होती है और 161 सबसेक्शन 4 के हिसाब से Appointment होगा सर, मतलब बोर्ड के पास पावर चला जाएगा अपॉइंट करने का। सर 169 में जिस डायरेक्टर को धक्के मार के निकालते हो उसको धक्के मार के निकालने पे भी compensation for loss of office जो होता है, अगर वो उसके लिए एलिजिबल है तो उसको वो compensation for loss of office भी मिलेगा in accordance with term of appointment. पर सर तीन डायरेक्टर हैं जिनको आप नहीं निकाल सकते। पहला 242 में अगर उसको ट्राइब्यूनल ने अपॉइंट किया था, दूसरा अगर वो 163 में प्रोपोर्शनल रिप्रेजेंटेशन से अपॉइंट हुआ, तीसरा अगर वो नॉमिनी डायरेक्टर है तो आप नॉमिनी डायरेक्टर को धक्का मार के नहीं निकाल सकते। इसका इंटरप्रिटेशन ये निकलता है सर कि अगर एडिशनल डायरेक्टर को निकालना हो तो तो सर अगर किसी कंपनी में बोर्ड ऑफ डायरेक्टर ने किसी बंदे को एडिशनल डायरेक्टर बैठा लिया तो उसको भी निकालना है तो निकाल सकते हो सर, क्योंकि ऐसा कोई रिस्ट्रिक्शन नहीं है। सर एक सवाल है, जब मैंने स्पेशल नोटिस भेजा मिस्टर गगन को निकालने का, मैंने नोटिस में बताया ही नहीं मैंने मिस्टर गगन को क्यों निकालना था, मेरा मन किया मैंने बोला निकाल दो भाई, तो सर क्या वो निकाल सकते हैं? क्या वो प्रोसेस 169 का स्टार्ट हुआ? लॉ कहता है yes, there is no need to mention the ground for vacation और ग्राउंड फॉर रिमूवल, हमको नहीं बताना है क्यों निकालना है, कोई जरूरी भी नहीं है। अगर आप बिना रीजन बताए भी वैलिड नोटिस भेजते हो ना तो भैया पूरी पूरी राइट्स है कि आप उसको निकाल दो। Sir 170, sir 170, sir register of directors and key managerial person and their share holding. Sir जितने भी आपके डायरेक्टर्स हैं या जितने भी की मैनेजरियल पर्सन हैं उनका जो भी शेयर होल्डिंग है कंपनी में, एसोसिएट में, सब्सिडरी में, को सब्सिडरी में, ये सारी शेयर होल्डिंग का रजिस्टर आपको एक मेंटेन करना पड़ेगा। सर ये रजिस्टर आप रजिस्टर्ड ऑफिस पे रखोगे और ये रजिस्टर की एक कॉपी 30 डेज के अंदर अंदर आरओसी को भेज दोगे जब भी इस रजिस्टर में कोई चेंज हो। मान लो कोई नया डायरेक्टर ऐड हुआ या किसी डायरेक्टर की किसी शेयर होल्डिंग चेंज हुई, तो जो रिवाइज रजिस्टर है वो 30 दिन के अंदर अंदर आप आरओसी को भेज देना। सर 177 में ये जो रजिस्टर आपने 170 में मेंटेन किया है ना, उसको इंस्पेक्ट करने का राइट शेयर होल्डर्स को भी दिया गया है कि भैया तुम अगर चाहो तो तुम इसको एजीएम में बिजनेस आवर्स में ओपन रहेगा, तुम इसको बिजनेस आवर्स में रहेगा और एजीएम में ओपन रहेगा, तुम इसको इंस्पेक्ट कर सकते हो। अगर तुम चाहो तो इसकी कॉपी भी मंगवा सकते हो और हम आपको 30 दिन के अंदर अंदर कॉपी देंगे। तो अगर आपके पास किसी कंपनी का शेयर होल्डर है, अगर आप एक भी शेयर होल्ड करते हो ना, तो ट्राई करो उनका रजिस्टर मंगवाने का। कौन सा रजिस्टर सर? जो सेक्शन 170 में है। Sir 172, yes sir 172। Sir अगर आप इस चैप्टर में, इस एक्ट में नहीं सर, इस चैप्टर में, कौन से चैप्टर सर? Chapter 1 आपके बुक का, Chapter 1 हमारे क्लास का, चैप्टर 11 कंपनीज एक्ट का। सर अगर इस चैप्टर में आप किसी भी तरह का नॉन कॉन्ट्रावेंशन करते हो ना, तो अगर किसी सेक्शन में उसका पेनल्टी लिखा हुआ है तो वो सेक्शन की पेनल्टी लग जाएगी, लेकिन अगर पेनल्टी नहीं लिखा हुआ है तो हम आपको बताएंगे क्या पेनल्टी है सर। जो कंपनी है और जो ऑफिसर इन डिफॉल्ट है दोनों को पेनल्टी लगेगी सर, मिनिमम पचास हजार रुपए की तो लगेगी। अगर कंटिन्यूइंग डिफॉल्ट है ना तो पाँच सौ रुपये पर डे का लगेगा। और सर मैक्सिमम जो है वो कंपनी के, कंपनी के केस में तीन लाख रुपए है और इंडिविजुअल के केस में एक लाख रुपए है। Sir for future reference, as I'm telling you, the penalties are being streamlined. Okay, so if ever you fail to remember, recall a penalty, तो आप इंडिविजुअल के लिए एक लाख रुपए की पेनल्टी लिख देना सर। क्या ट्रिक बता रहा हूं मैं, अभी पेनल्टी स्ट्रीमलाइन कर रहे हैं, अगर आप कभी भी पेनल्टी आपको नहीं याद आए तो इंडिविजुअल के लिए एटलीस्ट एक लाख रुपए की पेनल्टी लिख देना सर। पचास हजार भी होता है, पच्चीस हजार भी होता है, मैं ये नहीं बोल रहा हूँ एक्सेप्शन है, मैं बोल रहा हूँ वर्स्ट केस सिनेरियो। अभी तक नेगेटिव मार्किंग तो आया नहीं है, जब तक नहीं आता सर, मान लो एक टिक लगाना पड़े ना तो एक लाख रुपए पे लगा देना सर, ठीक है। That's it, let me just stop the recording and then I will not take any of your doubt. सो जाओ, चलो गाइस।